Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्त, जैसा कि आप चैनल पर देख रहे हैं दोस्त, dhyeya ias का हम लोग टेस्ट सीरीज कवर कर रहे हैं UPPCS RO ARO के लिए। अभी तक जो है संस्थान के द्वारा दस टेस्ट कराए जा चुके हैं, जहां पर पाँच जीएस के, पाँच हिंदी के। तो हिंदी के पांचों टेस्ट आपने चैनल के माध्यम से कवर कर लिया है, दो जीएस के हो चुके हैं। आज की इस वीडियो में टेस्ट नंबर जो है जीएस का पांचवा यहाँ पर करने वाले हैं। तीसरा चौथा जो है आप इसके बाद देखेंगे, क्योंकि इसका टेस्ट अवेलेबल है, तुम करा दे रहे हैं। तो टेस्ट पूरा होगा, छूटेगा कोई नहीं, जो है इसको करा दे रहे हैं। बचेगा तीसरा चौथा, वो भी आपको मिल जाएगा। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। तो चैनल पर नए हैं दोस्तों सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन को आप जरूर प्रेस कर लेना, ताकि आने वाले वीडियो के अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होती रहे। पहला प्रश्न आपका पॉलिटी से है। पंचायती राज से संबंधित निम्न कथनों पर आपको विचार करना है, बताना है कौन सा कथन सत्य होगा। पहला है कि बलवंत राय मेहता समिति द्वारा तीन स्तरीय पंचायती राज पद्धति का सुझाव दिया गया, बात बिल्कुल सही है। ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, तो ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत की बात की गई। ब्लॉक लेवल पर जो है पंचायत समिति की बात की गई, पंचायत समिति, और जिला लेवल पर जो है जिला परिषद की बात की गई, यानी जिला स्तर पर जिला परिषद। दूसरा है कि इनके द्वारा ग्राम पंचायत की स्थापना जो है अप्रत्यक्ष रूप से चुने गए प्रतिनिधियों द्वारा, तो जो ग्राम पंचायत जो ग्राम प्रधान जो चुनाव होता है वो जो है डायरेक्ट जाकर के जनता जो है प्रत्यक्ष रूप से मतदान करती है, जिनका नाम जो है वोटर लिस्ट में हो। वोटर लिस्ट में नाम कब होगा? जब उनका उम्र अट्ठारह वर्ष, तो अट्ठारह वर्ष हो जाए और साथ ही साथ वोटर लिस्ट में नाम हो, तब जाकर मतदान करते हैं और प्रधान का चुनाव होता है, तो वो होगा प्रत्यक्ष रूप से, ना कि अप्रत्यक्ष। तो यहाँ पर प्रत्यक्ष होता तब सही होता, तो ये लिखा है गलत। और पंचायत समिति का गठन जो है, यानी जो ब्लॉक लेवल होता है वहाँ पर प्रत्यक्ष रूप से बताया गया है। तो वहाँ पर जो है जब गांव का इलेक्शन प्रधान का चुनाव होता है तो बीडीसी का भी हो जाता है डायरेक्ट, यानी प्रत्यक्ष रूप से। उन्हीं बीडीसी मेंबर्स में से जो है ब्लॉक प्रमुखी के लिए दो चार सदस्य लड़ते हैं चुनाव। तो चुनाव जो लड़ते हैं उसमें मतदान करेगा बीडीसी करते हैं सदस्य जो डायरेक्ट जो है चुनते जाते हैं जनता के द्वारा। तो बीडीसी जो चुनाव ब्लॉक प्रमुखी में जो है वोट करते हैं तो वो जनता तो करती नहीं, बीडीसी मेंबर ही करते हैं। तो वो क्या है आपका अप्रत्यक्ष रूप से, तो यहाँ प्रत्यक्ष लिखा है इसलिए अप्रत्यक्ष होना चाहिए था, इसलिए क्या है दोनों गलत दिया हुआ है। तो पहला सही है, दूसरा है गलत, तो केवल और केवल एक सत्य होगा, ऑप्शन ही राइट आंसर है। अगला है कि नीचे दो कथन दिए गए हैं, जिनमें से एक को अभिकथन और दूसरे को कारण कहा गया है। अभिकथन है कि भारत का महान्यायवादी न तो सरकार का पूर्णकालिक वकील है, न ही एक सरकारी कर्म की श्रेणी में आता है। तो कथन बिल्कुल सही है। कारण है कि उसे एक संसद सदस्य की तरह सभी भत्ते एवं विशेषाधिकार प्राप्त होते हैं। तो संसद की सदस्य की तरह सभी भत्ते विशेषाधिकार प्राप्त होते हैं। इसका कारण ये नहीं कि महान्यायवादी ना तो सरकार का पूर्णकालिक है, ना ही वो सरकारी कर्म की श्रेणी में आता है। तो स्पष्टीकरण कारण है नहीं। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, ए और आर दोनों सही, लेकिन कारण जो है कथन की सही व्याख्या नहीं करता है। अगला प्रश्न है कि सूची वन सूची टू को सम्मिलित करना है। भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल दिया गया है और यहाँ पर आपको मिलाना है। डॉक्टर जाकिर हुसैन की जो बात की गई है वह उन्नीस सौ सड़सठ से उनहत्तर, बात बिल्कुल सही। ज्ञानी जैल सिंह है बयासी से नवासी है। प्रतिभा सिंह पाटिल सात से बारह रही, एपीजे अब्दुल कलाम दो से सात रहे। तो one two three four option यहाँ पर आपका बी सही जवाब बन जाएगा।
अगला एक निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? पहला दिया है कि राज्यसभा का संगठन आर्टिकल नंबर 80 में दिया गया है, बिल्कुल सही है। लोकसभा का संगठन जो दिया गया है तो संगठन लोकसभा का जो संगठन है इसके लिए इक्यासी बात की गई है। राष्ट्रपति का विशेष संबोधन, तो ये राष्ट्रपति का जो विशेष संबोधन आर्टिकल नंबर 87 से संबंधित है, न कि अट्ठासी से। लोकसभा अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष की बात 93 में कही गई है। तो राइट आंसर ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब होगा, सी सुमेलित नहीं, अट्ठासी की जगह सत्तासी होना चाहिए। अगला है निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, सत्य कथन की पहचान करनी है। कथन है न्यायालय की अवमानना सिविल या आपराधिक दोनों प्रकार के मामलों में हो सकती है। दूसरा कथन है कि उच्चतम न्यायालय में न्यायिक समीक्षा की शक्ति निहित है। तो दोनों की दोनों बातें बिल्कुल सही हैं। सुप्रीम कोर्ट की न्यायिक समीक्षा की शक्ति जो निहित आर्टिकल नंबर 137 से है। दोनों की दोनों बातें बिल्कुल सही, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा एक सही युग्म सुमेलित तो नहीं है? लोकटक झील, लोकटक झील कहाँ है? तो मणिपुर में, बात बिल्कुल सही। चिल्का उड़ीसा में है। सूरजताल को उत्तराखंड बताया गया है। सूरजताल आपका पड़ता है जो झील है ये आपका हिमाचल प्रदेश में है, ना कि उत्तराखंड में है, हिमाचल प्रदेश। इसलिए सी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा। पंचभद्रा झील राजस्थान बिल्कुल सही। तो सूरज जो ताल है ये आपका हिमाचल प्रदेश की जो बारालाचा दर्रा है जो कि हिमाचल प्रदेश पड़ता है उसी के निकट एक स्थित खारे पानी की झील है सूरजताल। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित सही है यहाँ पर पूछा गया है। जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र दिए गए हैं और उनको जो है यूनेस्को में जो है कब लिस्ट किया गया यहाँ पर आपको बताना है। सुंदरबन को यहाँ पर बताया गया है वर्ष 2004 में होना चाहिए 2001, ये आपका पहला गलत है। पंचमढ़ी की बात की जाए तो पंचमढ़ी को 2009 में नोटिफाई किया गया है यूनेस्को में, तो ये आपका ये भी गलत है। ग्रेट निकोबार की बात की जाए तो वर्ष रहा 2013, तो ये भी आपका गलत है। नोकरेक, नोकरेक को 2009 में, तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही जवाब बन जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी अरुणाचल प्रदेश की एक प्रमुख जनजाति नहीं है? अरुणाचल प्रदेश की तो अबोर है, मिकिर है, डफला है, लेकिन कुकी नहीं है, तो कुकी आपका यहाँ पर आंसर सी सही जवाब बन जाएगा। कुकी है कहाँ की? तो कुकी आपकी है मणिपुर की। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित तो नहीं है, यहाँ पर बताना गया। केंद्र सरकार द्वारा स्थापित बोर्ड है, उनकी स्थापना के वर्ष दिए गए हैं। कुटीर उद्योग बोर्ड, कुटीर उद्योग बोर्ड की स्थापना जो है वर्ष 1948 बिल्कुल सही है। केंद्रीय सिल्क बोर्ड की बात की गई उन्नीस सौ उनचास में, यह भी सही है। अखिल भारतीय हथकरघा बोर्ड की स्थापना 1950 होनी चाहिए, यहाँ पर उन्नीस सौ तिरपन, इसलिए गलत है। अखिल भारतीय खादी ग्रामोद्योग उन्नीस सौ चौवन है, यह भी सही है। तो राइट आंसर आपका क्या बन जाएगा? ऑप्शन सी सही जवाब है।
प्रश्न संख्या नंबर दस है कि निम्न कथनों पर आपको विचार करना है। पहला है कि नर्मदा नदी का उद्गम मैगाल पर्वत की अमरकंटक चोटी से होता है, तो पहला कथन आपका बिल्कुल सत्य है। दूसरा है कि बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली यह प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। तो नर्मदा जो नदी है यह बंगाल की खाड़ी में नहीं, जबकि आप जानते हो पश्चिम की ओर यानी अरब सागर में जो है गिरने वाली प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। और इस नदी का जो अपवाह है वहाँ पर जो है अपवाह में जो है सत्तासी परसेंट भाग मध्य प्रदेश, साढ़े ग्यारह परसेंट गुजरात और डेढ़ परसेंट महाराष्ट्र में पड़ता है। तो यहाँ पर क्या बंगाल की खाड़ी लिखा है, तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, अरब सागर में। तो अब यह सही होता है इसलिए गलत हो गया। तो केवल और केवल एक सत्य है, ऑप्शन ए राइट आंसर है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पहला है कि राज्यसभा का जो धन विधेयक है, राज्यसभा धन विधेयक में संशोधन कर सकती है परंतु अस्वीकार नहीं। तो जो मनी बिल है आप जानते हो राज्यसभा नहीं लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है, राष्ट्रपति की पूर्व सहमति होती है तो राज्यसभा लोकसभा में पास हो जाता है, राज्यसभा में जाता है। चौदह दिन के अंदर पास हो ना हो कोई मतलब नहीं है। चौदह दिन के अगर अंदर वो लोग कुछ भी सहमति नहीं देते हैं तब भी वो मान लिया जाएगा कि पास है। तो इसलिए यहाँ पर राज्यसभा का मेन कोई रोल नहीं है। तो यहाँ पर पहला कथन गलत हो गया। दूसरा है कि अनुदान मांगों पर दोनों सदनों में मतदान होता है। तो आर्टिकल नंबर एक सौ तेरह दो के हिसाब से जो अनुदान है, अनुदान की जो मांगे हैं वो लोकसभा में ही रखी जाएंगी और उससे ही जो है मतदान करने का अधिकार होता है। तो राज्यसभा का कोई मतलब यहाँ पर नहीं है। तो दोनों सदन नहीं, केवल और केवल लोकसभा होना चाहिए था, इसलिए दूसरा गलत हो गया। तो यहाँ पर कौन सा सही है? तो यहाँ पर ना तो एक सही है ना ही दो, ऑप्शन यहाँ डी राइट आंसर है। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के द्वारा राज्यकार के अधिकार को सुनिश्चित करने के लिए प्रभावी प्रावधान करता है? यहाँ पर आपका राइट आंसर बन जाएगा आर्टिकल इकतालीस है, ऑप्शन सी राइट आंसर है। भारतीय संविधान में राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति की विचारार्थ विधेयक सुरक्षित रखना किस देश की संविधान से लिया गया है? ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब होगा, कनाडा। अगला है कि संविधान के अनुच्छेद 103 के अनुसार निर्वाचन में भ्रष्ट आचरण के कारण कोई सदस्य सदन का सदस्य होने के लिए अनर्ह हो गया है या नहीं, इस प्रश्न का विनिश्चय राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, किसकी सलाह पर? यहाँ पर आपका राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, निर्वाचन आयोग की सलाह पर। तो संविधान का आर्टिकल 103 है, तो 103 के अनुसार निर्वाचन में भ्रष्ट आचरण के कारण कोई सदस्य सदन का सदस्य होने के लिए अयोग्य जब हो जाता या योग्य नहीं है तो इस प्रश्न का विनिश्चय राष्ट्रपति द्वारा निर्वाचन आयोग की सलाह पर किया जाता है। वहीं पर दल बदल के आधार पर संसद सदस्यों की अयोग्यता का निर्णय लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है।
और कोई राज्यसभा का है तो राज्यसभा के सभापति द्वारा किया जाता है। ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट आंसर बनेगा। अगला है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, इनमें से एक को अभिकथन और दूसरे को कारण कहा गया। पहला है कि राष्ट्रपति धन विधेयक को पुनर्विचार के लिए वापस नहीं कर सकता। कारण बिल्कुल, कथन बिल्कुल सही है। कारण है कि धन विधेयक जो है राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। तो कथन और कारण दोनों सही है। तो कथन कारण दोनों सही है और कथन जो है यानी कारण जो है कथन की सही व्याख्या करता है। ऑप्शन राइट आंसर होगा, क्योंकि वापस नहीं कर सकते क्योंकि राष्ट्रपति की अनुमति से ही जो है लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है, पहले से ही अनुमति मिल जाती है राष्ट्रपति। तो धन विधेयक को राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए वापस इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि उन्हीं की अनुमति से लोकसभा में प्रस्तुत किया गया है। अगला है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक प्राकलन समिति के संबंध में सत्य नहीं है। पहला है कि इसमें जो प्राकलन समिति है इसमें लोकसभा के कुल तीस सदस्य होते हैं, बिल्कुल सही है। लोकसभा में बजट पेश होने से पहले इसका गठन किया जाता है। तो प्राकलन समिति का जो है जानते हो केवल और केवल लोकसभा में ही गठन होता है, तीस सदस्य लोकसभा से ही होते हैं। और इसका जो गठन है बजट पेश होने से पहले यहाँ पर बताया गया है, बजट पेश होने के बाद जो है ये इसका गठन किया जाता है, इसलिए दूसरा गलत है। बाकी मंत्रिपरिषद का कोई भी सदस्य इसमें शामिल नहीं किया जाता है, ये भी सही है। इसे स्थायी मितव्ययिता समिति भी कहते हैं, यह भी सही है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी यहाँ सही जवाब बन जाएगा। अगला एक राज्य विधानमंडल निम्नलिखित में से कौन सी सूचियों पर कानून बना सकती है? राज्य विधानमंडल निम्नलिखित में से कौन सी सूचियों पर कानून बना सकती है? पहला यहाँ पर है समवर्ती सूची पर, बिल्कुल सही है। दूसरा है आपका राज्य सूची पर, तो इस पर भी है। अवशिष्ट सूची पर, तो ये आपका नहीं होगा। ऑप्शन यहाँ पर डी राइट आंसर बन जाए। संविधान की जो सातवीं अनुसूची है इसमें केंद्र तथा राज्य के मध्य शक्तियों के विभाजन से संबंधित तीन सूचियों का उल्लेख किया गया है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती है। तो राज्य विधानमंडल द्वारा राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर ही कानून बनाया जा सकता है। समवर्ती सूची के विषयों पर संसद द्वारा ही कानून बनाया जा सकता है। तो समवर्ती जो सूची है उसे संसद के द्वारा भी बनाया जाता है कानून, ठीक है। लेकिन समवर्ती और अवशिष्ट इन्हीं पर, इन्हीं राज्य पर, इन्हीं पर जो है होगा विधानमंडल को पावर। अगला प्रश्न है कि प्रोटेम स्पीकर के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य होगा? पहला है कि नवनिर्वाचित लोकसभा के वरिष्ठतम सदस्यों में से एक को सामान्यतः प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया जाता है, बिल्कुल सही है। प्रोटेम स्पीकर नवनिर्वाचित सदस्यों को जो है शपथ दिलाते हैं, ये भी सही है। तो दोनों की दोनों बातें बिल्कुल सत्य हैं। ऑप्शन यहाँ पर सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि किस प्रख्यात न्यायविद या संवैधानिक विशेषज्ञ ने प्रस्तावना को संविधान का परिचय पत्र कहा है? किसने कहा है? तो एन ए पालकीवाला ने। ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय को अभिलेख न्यायालय घोषित करता है?
राइट आंसर होगा ऑप्शन बी एक सौ उनतीस। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या निम्नलिखित में से किस किन देशों से अधिक है? तो जापान से अधिक, पाकिस्तान से अधिक है, ब्राज़ील से, लेकिन इंडोनेशिया से नहीं है। तो वन टू थ्री ऑप्शन यहाँ बी राइट आंसर होगा, क्योंकि यूपी जो है अगर इसको एक देश बनाया जाए तो चीन, भारत, अमेरिका, इंडोनेशिया के बाद ये पांचवा सबसे अधिक जनसंख्या वाला राष्ट्र बनेगा, देश बन जाएगा। तो इंडोनेशिया नहीं है, इंडोनेशिया से क्या है, छोटा है। उत्तर प्रदेश में सिंचाई के मुख्य साधनों का अवरोही क्रम क्या है? यूपी जी के तथ्यसार जो 2023 एडिशन चल रहा है उसमें आप अच्छे से कवर करें, पूरा अच्छे से सीरीज चल रहा है उसको आप जरूर कवर करें। वहाँ पर यूपी स्पेशल आप कर लेंगे तो आर ओ आर ओ के लिए बेटर रहेगा। घटना चक्र तथ्यसार को तो यहाँ पर आपका जो होगा सबसे अधिक जो सिंचाई है वो आपका नलकूप है, नलकूप के बाद नहर है, नलकूप यानी ट्यूबवेल वगैरह है, फिर नहर है, फिर तालाब, कुएँ, अन्य साधन। ऑप्शन यहाँ पर सी राइट आंसर है। तो लगभग सेवेंटी नाइन परसेंट जो है वो आपके ट्यूबवेल से होता है, बाकी जो नहर हो गया, नहर से लगभग जो है उन्नीस परसेंट बाकी बचते हैं जो तालाब, कुएँ, अन्य साधन। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन आधुनिक उत्तर प्रदेश में स्थित महाजनपद है? तो सोलह महाजनपद उत्तर सोलह महाजनपद है, सोलह महाजनपदों में आठ जो है आपके उत्तर प्रदेश के हैं। उन आठ में आपका जो है कुरु है, उन आठ में क्या आपका कुरु है, पांचाल है, तो पांचाल जो है आपको ऑप्शन में दिख रहा है, दूसरा पांचाल हो गया। तीसरा पांचाल के बाद काशी ले लो आप, ठीक है, काशी हो जाएगा आपका, काशी होगा तीसरा। चौथा जो है आपका हो जाएगा कौशल, पांचवा सूरसेन, छठा वत्स हो जाएगा। इसके बाद चेदी और मल्ल, तो चेदी और मल्ल टोटल आठ हैं, तो इन चारों तो सम्मिलित होंगे ही, चार और होंगे। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बनेगा, उपरोक्त सभी। अगला है उत्तर प्रदेश में जमींदारी उन्मूलन कानून उन्नीस सौ पचास जो है वो कब लागू हुआ था? उन्नीस सौ पचास। तो उत्तर प्रदेश में जमींदारी उन्मूलन कानून उन्नीस सौ पचास एक जुलाई उन्नीस सौ बावन से लागू हुआ था। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। तो जमींदारी उन्मूलन कानून जो है यह बेसिकली भूमि के समतापूर्ण वितरण से संबंधित कानून था, जिसके अंतर्गत प्रत्येक व्यक्ति की भूमि धारण क्षमता को सीमित किया गया था। नेक्स्ट है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उत्तर प्रदेश में हुए सम्मेलनों में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? लखनऊ अठारह सौ बानवे का अधिवेशन रमेश चंद्र दत्त के द्वारा अध्यक्षता की गई। दूसरा है इलाहाबाद उन्नीस सौ दस का अधिवेशन जो रहा है वो विलियम बेडनबर्ग की अध्यक्षता में रहा है। लखनऊ उन्नीस सौ सोलह का अध्यक्षता यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू को बताया गया, जो कि एसी अजूम एसी मजूमदार रहे हैं, यानी अंबिका चरण मजूमदार। तो अंबिका चरण मजूमदार ने अध्यक्षता की थी, जिसमें कि कांग्रेस लीग कांग्रेस लीग समझौता भी रहा है।
और जवाहरलाल नेहरू को दिया है तो जो 1916 में रहा उसकी अध्यक्षता किया था जवाहरलाल नेहरू ने। बनारस 1905 गोपाल कृष्ण गोखले जो कि बंगाल डिवीजन का रहा है। तो ये है आपका सब सही है, यानी सी आपका गलत रहा है, तो सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है और सत्य कथन की पहचान करनी है। पहला है कि मध्य प्रदेश से तीन तरफ से घिरा उत्तर प्रदेश का जो एकमात्र जिला है वह ललितपुर है। तो यूपी स्पेशल घटना चक्र तथ्यसार कवर कर रहे हैं तो आपको मालूम होगा। उत्तर प्रदेश की सीमा से लगा सबसे छोटी सीमा वाला राज्य हिमाचल प्रदेश है, बिल्कुल सही है। हिमाचल प्रदेश के साथ एक ही जिला उत्तर प्रदेश का सीमा बनाता है वो सहारनपुर है, तो सबसे छोटी सीमा है इसी के साथ। दोनों की दोनों बातें बिल्कुल सत्य हैं। आर ओ आर ओ के लिए घटना चक्र तथ्यसार उत्तर प्रदेश का नया वाला 2023 एडिशन अच्छे से कवर कीजिए, चैनल पर भी कवर कराया जा रहा है। अगला प्रश्न नंबर है 27 कि स्वतंत्र भारत के निम्न प्रधानमंत्रियों में से किसका निर्वाचन क्षेत्र उत्तर प्रदेश से रहा है? स्वतंत्र भारत के निम्न प्रधानमंत्रियों में से किसका निर्वाचन क्षेत्र उत्तर प्रदेश से रहा है? पहला दिया है चंद्रशेखर, तो चंद्रशेखर बलिया से रहे हैं। नरेंद्र मोदी की जात की जात यह वाराणसी से रहे। वीपी सिंह फतेहपुर से रहे हैं। चौधरी चरण सिंह जो है ये बागपत से रहे हैं। लाल बहादुर शास्त्री की बात की जाए, ये लाल बहादुर शास्त्री कहाँ से? इलाहाबाद से रहे। तो सभी यहाँ पर बातें सत्य हो जाती है। ऑप्शन है डी राइट आंसर बनेगा। अगला है उत्तर प्रदेश में डिस्ट्रिक्ट परियोजना का शुभारंभ कब हुआ था? राइट आंसर यहाँ पर बन जाएगा वर्ष 2009 में, ऑप्शन सी सही जवाब है। अगला एक निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? नेतृत्वकर्ता दे रखे हैं और स्थान है। देवी सिंह ने मथुरा से नेतृत्व किया था अठारह सौ सत्तावन, कदम सिंह मेरठ से रहे हैं। मौलवी लियाकत अली यहाँ पर फैजाबाद दिया, इलाहाबाद, ये सब प्रयागराज नाम है तो इलाहाबाद से रहे हैं ये। और जो फैजाबाद से रहे वो मौल जो मौलवी अहमद उल्ला थे, ठीक है। तो लियाकत अली इलाहाबाद से, अहमद जो उल्ला रहे वो आप फैजाबाद से रहे, जिसका वर्तमान नाम अयोध्या है और इलाहाबाद का नाम प्रयागराज। तात्या टोपे ने कालपी कानपुर। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी सही सम्मिलित नहीं है। अगला उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता है? तो नेपाल के साथ सीमा साझा करने वाले जिले जो हैं वो आपके लखीमपुर खीरी हैं, पीलीभीत हैं, तो टोटल सात है नेपाल के साथ। तो लखीमपुर खीरी है, पीलीभीत है, महाराजगंज है, इसके अलावा बहराइच, बलरामपुर, श्रावस्ती, सिद्धार्थनगर, लेकिन शाहजहाँपुर नहीं होगा। तो राइट आंसर ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब बन जाएगा, ऑप्शन बी। अगला एक निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सम्मिलित तो है? उत्तर प्रदेश में स्थापित आयोग और उनका गठन वर्ष। उत्तर प्रदेश राज्य सूचना आयोग का जो गठन जो है कब हुआ? 2005 में। राज्य महिला आयोग 2013 में, राज्य मानवाधिकार 2002 में। सभी सही है, ऑप्शन डी राइट आंसर है। अगला है नीचे दो कथन दिए गए हैं, कथन और कारण है, यहाँ पर आपको बताना है। कथन दिया गया है कि 24 जनवरी 2018 को पहली बार उत्तर प्रदेश दिवस मनाया गया है, बिल्कुल सही है। कारण यह है कि 24 जनवरी ही, क्योंकि 24 जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश का संयुक्त प्रांत से बदलकर नाम उत्तर प्रदेश कर दिया गया। तो दोनों बातें बिल्कुल सत्य हैं, कथन कारण सही है। तो कथन और कारण दोनों सही है, कारण कथन की सही व्याख्या करता है, ऑप्शन ए राइट आंसर है।
अगला है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष राज्य सरकार द्वारा राजभाषा संशोधन अधिनियम पारित कर उत्तर प्रदेश यानी उर्दू को उत्तर प्रदेश की द्वितीय राजभाषा घोषित किया गया? वर्ष होगा 1989। ऑप्शन यहाँ पर आपका ए सही जवाब बनेगा। अगला है कि निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी एक उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जनपद के तराई क्षेत्रों में निवास करती है? गोरखपुर तराई क्षेत्र, या यहाँ पर कौन सी होगी? थारू। ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट आंसर है। थारू जनजाति उत्तर प्रदेश की गोरखपुर जनपद के तराई क्षेत्र में निवास करती है। थारू जनजाति के जो लोग हैं वह किरात वंश से संबंधित होते हैं। वंश कौन सा है इनका? किरात वंश। किरात वंश से ये संबंधित होते हैं। और थारू तो इनमें जो है आपको बदला विवाह, बदला कौन सा बदला विवाह भी क्या है, प्रचलित है, बदला विवाह या बहुविवाह, ठीक है। अगला आपका उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चलाई जा रही एक जिला एक उत्पाद योजना द्वारा किस प्रकार के उद्योगों को विकास संभव हो पाएगा? किस प्रकार के उद्योगों का? तो छोटे उद्योगों का, मध्यम, परंपरागत सभी का। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बन जाएगा, उपरोक्त तो सभी। एक जिला का उत्पाद कब से है? तो जानते हो 24 जनवरी को 2018 में पहली बार उत्तर प्रदेश दिवस मनाया गया, उसी दिन इसी योजना को लागू किया गया। तो 24 जनवरी 2018 को, 24 जनवरी 2018 को यह स्कीम लागू हुई। निम्नलिखित में से भूकंपीय तरंगों में से कौन सी एक सिर्फ ठोस माध्यम में ही चल सकती है? राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन बी यस तरंगे। तो यस तरंगों का जो अनुप्रस्थ, इन यस तरंगों को आप क्या कहो, अनुप्रस्थ तरंगे भी कहते हैं। ये प्रकाश की तरंगों की भांति चलती हैं, ये केवल और केवल ठोस माध्यम में ही चल सकती हैं यस तरंगे। अगला आपका 90 डिग्री पूर्वी कटक जो स्थित है वह किस महासागर में? 90 डिग्री पूर्वी कटक, तो 90 डिग्री पूर्वी कटक हिंद महासागर में जो है अंडमान निकोबार के दक्षिण में 90 डिग्री पूर्व देशांतर के साथ है। तो राइट आंसर क्या बनेगा आपका? ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब बन जाएगा। इसकी जो लंबाई हो लगभग कितनी है? पाँच हज़ार किलोमीटर, पाँच हज़ार किलोमीटर। मील की बात करोगे तो लगभग इकतीस सौ मील है। अगला है निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? नदियां और उनका उद्गम स्थान दिया है। डेन्यूब नदी की बात की जाए तो black forest, blue Nile, blue Nile की बात की गई है विक्टोरिया झील से। तो ब्लू नील नदी का जो उद्गम स्रोत है वो ताना झील इथियोपिया से है, ताना झील से, ताना झील इथियोपिया से। तो दूसरा है गलत आपका, सुमेलित यही नहीं, ऑप्शन बी सही जवाब होगा। मिसिसिपी इटास्का झील से है, यांगटीसी जो है तिब्बत पठार से, बाकी सब सही है। अगला है कि नीचे दो कथन दिए गए जिनमें से एक को अभिकथन और दूसरे को कारण कहा गया है। कथन है कि हरमट्टन पवन को डॉक्टर विंड भी कहते हैं, जो कि बिल्कुल कथन सही है। कारण है कि यह अफ्रीका के पश्चिमी तट की आर्द्र और शुष्क वायु में शुष्कता लाकर मौसम को स्वास्थ्यप्रद बनाती है, इसलिए। तो कथन और कारण दोनों सही है। कारण कथन की सही व्याख्या करता है, ऑप्शन राइट आंसर है।
निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला है कि पृथ्वी से परावर्तित ऊष्मा को भौमिक विकिरण कहा जाता है, बिल्कुल सही। भौमिक विकिरण जो है वो दीर्घ तरंगों वाला होता है, तो यह कथन भी सही है। दोनों की दोनों जो बातें बिल्कुल सत्य हैं, ऑप्शन सी राइट आंसर बन जाएगा। अगला एक निम्नलिखित युग्मों पर आपको विचार करना है, जनजाति है और निवास स्थान है। पहला है कि जो बुशमैन जनजाति, इसका निवास स्थल कालाहारी मरुस्थल है, बिल्कुल सही। पिग्मी जो है कांगो बेसिन में मिलती हैं, बद्दू जनजाति सहारा मरुस्थल में। तो सभी बातें बिल्कुल सत्य, ऑप्शन यहाँ डी आपका राइट आंसर बन जाएगा, one two and three. Next है कि दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप के पश्चिमी तटवर्ती क्षेत्रों में समुद्री पक्षियों से प्राप्त खाद्य को क्या कहा जाता है? दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप के पश्चिमी तटवर्ती क्षेत्रों में समुद्री पक्षियों से प्राप्त खाद्य को क्या कहा जाता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी गुआनो। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मध्य अमेरिकी देश नहीं है? मध्य अमेरिकी देश कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर आपको निराका निकारागुआ दे रखा है, अल सल्वाडोर ये भी है, बेलीज भी है। गुयाना की बात की जाए तो यह अमेरिका महाद्वीप में स्थित है, मध्य अमेरिकी देश नहीं है। तो गुयाना जो है आपका वो साउथ अमेरिका यानी दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में होगा, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में। तो ऑप्शन यहाँ पर बी आपका राइट आंसर बन जाएगा। अगला प्रश्न नंबर चौवालीस है, कौन सा सही सम्मिलित नहीं है आपको बताना है। एक्ट दे रखे हैं और उनके ईयर। तो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब का है? उन्नीस सौ बहत्तर, बिल्कुल सही है। इसके अलावा वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी यह भी सही है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी यह भी सही है। जैव विविधता अधिनियम वर्ष होता है यहाँ पर दो हज़ार दो। तो जैव विविधता अधिनियम कब का है? दो हज़ार दो का। तो इसलिए यहाँ पर आपका डी आंसर क्या है? सही नहीं, ऑप्शन डी सही जवाब बन जाएगा क्योंकि डी सुमेलित नहीं है। अगला है आपका निम्नांकित घास के मैदानों में से कौन सा एक युग्म, कौन सा युग्म एक ही वर्ग से संबंधित है? एक ही वर्ग से संबंधित। तो कंपोज, तो कंपोज आपका उष्णकटिबंधीय है, जबकि यहाँ पर जो डाउन्स दे रखा है ये आपका शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान में, तो ये क्या है? मिला नहीं आपका। स्टेपीज क्या है आपकी? तो ये आपका क्या है? शीतोष्ण कटिबंधीय घास मैदान है। वहीं पर सवाना की बात की जाए तो सवाना आपका उष्णकटिबंधीय, तो ये आप दूसरे में क्या मैच नहीं कर रहे हैं ये भी। सवाना और प्रेरीज, तो सवाना आपका क्या है? उष्णकटिबंधीय, और प्रेरीज जो है आपकी कौन सी है? ये आपकी शीतोष्ण कटिबंधीय में आता है। तो यहाँ पर ये भी आपका गलत है। कंपोज की बात की जाए सवाना, तो कंपोज और सवाना दोनों क्या है? उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है, इसलिए यही आपका आपका युग्म सही है, उष्णकटिबंधीय घास के मैदान। आगे बढ़ते हैं। अगला है इंद्रावती, प्राणहिता और मंजरा किसकी सहायक नदियां हैं? इंद्रावती, प्राणहिता और मंजरी गोदावरी की सहायक नदियां हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर बन जाएगा। गोदावरी जो कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, यह नदी महाराष्ट्र के नासिक जिले में पश्चिमी तट पर स्थित जो है कहाँ से निकलती है? त्रयंबक से निकलती है।
अगला आपका केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान क्या है दोस्त? केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान CTRI स्थित कहाँ पर है? यह राजमंड्री आंध्र प्रदेश में। ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट आंसर बन जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय मानक समय की यामोत्तर रेखा निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो भारतीय मानोत्तर मानक जो समय रेखा यामोत्तर है, इसकी ट्रिक क्या है आपको मौका, M O C A. M से यहाँ पर मध्य प्रदेश, यू से उड़ीसा है, यू से उत्तर प्रदेश, सी से छत्तीसगढ़ और ए से हो जाएगा आंध्र प्रदेश। तो मध्य प्रदेश होगा आपका, उड़ीसा होगा, आंध्र प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, लेकिन तेलंगाना यहाँ पर नहीं है। तो एक दो तीन चार पाँच किसमें होगा? एक दो तीन चार पाँच। ऑप्शन यहाँ पर आपका भी राइट आंसर बनेगा, one two three four five. तो मौका ट्रिक याद रखिएगा, M O you C A मौका है ना, इस तरह। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? पर्वत पठार दे रखे और उनकी सर्वोच्च चोटियां हैं। अरावली पर्वत की सबसे जो की चोटी है गुरु शिखर है, बिल्कुल सही। मैकाल की अमरकंटक है, सतपुड़ा की धूपगढ़ होगी। नीलगिरी की अडाईमुडी बताई जा रही है। तो नीलगिरी की जो सबसे ऊंची चोटी है वह दोद्दा बेटा है, दोद्दा बेटा। तो नीलगिरी की सबसे ऊंची जो चोटी है वो दोद्दा बेटा है, जिसकी ऊंचाई जो है दो हज़ार छः सौ सत्तावन मीटर की है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका ऑप्शन सी सही, ऑप्शन डी आपका सही जवाब बन जाएगा, यह सुमेलित नहीं है। और अनाईमुडी की बात की जाए तो अनाईमुडी जो है ये दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है, इसकी ऊंचाई जो है वो छब्बीस सौ पंचानवे मीटर की है, छब्बीस सौ पंचानवे। तो यह नीलगिरी पर्वत पर नहीं है, यह जो है आपकी अन्नामलाई, किसकी? अन्नामलाई की पहाड़ी पर, अन्नामलाई की पहाड़ी पर, ना कि नीलगिरी। तो नीलगिरी की सबसे ऊंची है वो आपकी दा बेटा है, अन्नामलाई की सबसे ऊंची चोटी आपकी पड़ जाती है अनाईमुडी, जो कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है, अन्नामलाई की पहाड़ी पर स्थित। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, कौन सा कथन असत्य है आपको बताना है, गलत। पहला है कि जेट विमानों द्वारा उत्सर्जित होने वाली नाइट्रोजन ऑक्साइड के कारण ओजोन परत में छिद्र की समस्या उत्पन्न होती है, बात बिल्कुल सही है। दूसरा एक कथन की ओजोन परत में छेद होने का प्रमुख जो कारक बताया जा रहा है क्लोरीन है, तो यह बात भी सत्य है। तो पूछा गया असत्य कौन सा है, तो ना तो एक असत्य है ना तो दो, क्योंकि दोनों सत्य हैं। तो यहाँ पर ना तो एक ना तो दो, ऑप्शन यहाँ डी आपका राइट आंसर बनेगा। अगला प्रश्न नंबर इक्यावन है कि नीचे दो कथन दिए गए हैं, अभिकथन और कारण। कथन पढ़िए और आंसर दीजिए। कथन है कि आई you C E N, ठीक है, तो आई आई you C N, तो आई you C N की रेड डाटा बुक यह बताती है कि कौन सा वन्यजीव खतरनाक स्तर पर है जिसका संरक्षण आवश्यक है, जो कि बिल्कुल सही कथन है।
कारण बताया जा रहा है कि क्योंकि मानव की संख्या में अनियंत्रित वृद्धि ने खाद्य श्रृंखला को प्रतिकूल रूप से प्रभावित किया है। तो यह बात भी सही है कि मानव की संख्या में अनियंत्रित वृद्धि ने खाद्य श्रृंखला को प्रतिकूल रूप से प्रभावित की, लेकिन जो आयुसीएन की रेड लिस्ट है वो जो है वन्यजीव खतरनाक स्तर पर है, जिसका संरक्षण आवश्यक हो जाता है। इसका कारण ये है कि अनियंत्रित वृद्धि खाद्य श्रृंखला को प्रदूषित रूप से प्रभावित किया जा रहा है। तो ये कथन जो है सही है, कारण सही, लेकिन स्पष्ट कारण इसका ये नहीं है। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ए और आर दोनों सही है तथा आर कथन की सही व्याख्या नहीं करता है। तो ऑप्शन यहाँ बी राइट आंसर है। अगला है कि द फ्यूचर we want नामक मसौदा निम्नलिखित में से किस सम्मेलन में दिया गया? राइट आंसर होगा रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन। अगला है कि भारत में राष्ट्रीय जीन बैंक, राष्ट्रीय जीन बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो राष्ट्रीय जीन बैंक की स्थापना जो है वो कहाँ पर हुई? नई दिल्ली में। नई दिल्ली में कब हुई है? तो यह ईयर रहा है कौन सा? उन्नीस सौ छियानबे का। तो राइट आंसर ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब बन जाएगा। जीन बैंक जो है जैव विविधता को संरक्षित करने का जो यक्ष सूट है वह विधि है। अगला है आपका पर्यावरणीय निष्पादन सूचकांक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अक्सर ये आपके एग्जाम में जो है अगर आप पढ़ के नहीं जाएंगे और कॉमन सेंस लगाएंगे, कहेंगे अच्छा पर्यावरणीय है, हाँ इन्वायरमेंट से संबंधित लग रहा है ये, तो आप लगा देंगे इन्वायरमेंट प्रोग्राम यूनाइटेड नेशन वाला यूएनईपी पे, है ना, जो कि हो जाएगा आपका गलत। तो पर्यावरण निष्पादन सूचकांक जो जारी किया जाता अक्सर आप पढ़ते रहते हैं सूचकांक विश्व आर्थिक मंच द्वारा, आईएमएफ द्वारा, ठीक है, तो विश्व डब्ल्यूईएफ द्वारा, ठीक है, सॉरी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा, ठीक है, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जो है आपका विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है पर्यावरणीय निष्पादन सूचकांक। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है, तो आप इसको जो है एपीए समझिए, एक्सीडेंटल प्रोन एरिया है, यहाँ पर अक्सर गलती हो जाएगी यदि आप पढ़ के नहीं जाएंगे, अच्छे ध्यान रखिएगा। आगे सूची वन और सूची टू को सम्मिलित कर प्रसिद्ध प्राचीन रचनाएं हैं और उनके रचनाकार हैं। तो अष्टाध्यायी के कौन होंगे? पाणिनि होंगे। महाभाष्य पतंजलि का है, तो महाभाष्य पतंजलि का है, तो क्या इनसे काम चल रहा? तीन चार काम चल रहा आपका, तो तीन चार यहाँ भी है, तीन चार यहाँ भी है, इससे काम नहीं चलेगा। और आगे बढ़ो, प्रबंध चिंतामणि, तो प्रबंध चिंतामणि जो है यह है किसकी? मेरुतुंग की और परिशिष्ट पर्व है हेमचंद की। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर बन जाएगा टू वन, यानी ऑप्शन यहाँ पर आपका ही राइट आंसर होगा। तो यहाँ पर आपका एलिमिनेशन वाला फार्मूला नहीं चलता, फार्मूला आपका तभी चलता जैसे कि यहाँ पर आपका क्या है वन टू दे रखा, ये भी एक बार है, ये भी एक बार, यहाँ पर डबल हो गया। तो जब वन टू थ्री फोर होता है आपका ऑप्शन में तो उसी को आपको पकड़ना होता है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे। अच्छा यहाँ पर एक ट्रिक और देखिए आप लोग, चलिए बता ही देते हैं। अब इनमें जो है आप देखिएगा ना, यहाँ पर जो है इन चारों में आप देखिए, यहाँ पर सबसे ज़्यादा क्या आ रहा है आपका, तीन आ रहा है, तीन तीन तीन। यहाँ पर सबसे ज़्यादा क्या आपको दिख रहा है, चार, तो सबसे ज़्यादा वाला पकड़िए आप, ये पकड़े आप। अब यहाँ पर आपको ये दिख रहा है सबसे ज़्यादा आपको जो, इसका मतलब आपका सी और ए में हो सकता है। अब यहाँ से अगर बी को आप कंफर्म ले कर ले जाएँ पतंजल, तो पतंजल यानी पतंजल होगा फोर, तो ऑप्शन ए होगा। इस तरह भी आप कर सकते हैं, लेकिन ये ट्रिक आपको लगाना नहीं, इसके लिए थोड़ा और दिमाग लगाना पड़ता है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखें, नवाब सिराजुद्दौला के विरुद्ध प्राथमिक दौर के षड्यंत्र में कौन शामिल नहीं था? कृष्णचंद्र बिल्कुल, जगत सेठ बिल्कुल, मीर कासिम दिया है, मीर जाफर अगर होता तो आप कहते हाँ शामिल थे, तो ये नहीं होंगे आपकी, ये भी ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, निम्न युग्मों में से आपको बताना है कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है। तो प्रमुख यहाँ पर स्तूप दे रखे हैं और इन स्तूपों की जो है खोज करता है, यहाँ पर आपको बताना कौन सा गलत है। पहला दिया हुआ है सांची का स्तूप, तो सांची का स्तूप की जनरल टायलर ने किया, बिल्कुल। नागार्जुनी कोंड स्तूप जो है वो लॉन्गहर्स्ट बताया जा रहा है, जो कि बिल्कुल सही है। भरहुत स्तूप जनरल कनिंघम। अमरावती का जो स्तूप है ये एडवर्ड बेकर को बताया गया है, ये हो जाएगा गलत। इसकी जो खोज है वो कर्नल मैकेंजी ने किया था, कर्नल मैकेंजी। तो राइट आंसर ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राष्ट्रकूट शासक ने जिनसेन एवं महावीराचार्य को अपने दरबार में प्रश्रय प्रदान किया था? राइट आंसर आपका बन जाएगा ऑप्शन सी अमोघ वर्ष ने। अगला है कि निम्नलिखित में से किस एक उपनिषद में चारों आश्रमों का उल्लेख मिलता है? कौन से उपनिषद में चार जो आश्रम उनका उल्लेख मिलता है? तो जो आपका छांदोग्य उपनिषद है, यहाँ पर जो है आपको तीन आश्रमों का उल्लेख किया गया था, लेकिन चार चारों पूछा गया है, जो कि ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, एवं संन्यास। तो चार आश्रमों यानी ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ एवं संन्यास, इनका उल्लेख जो है आपको जाबाल उपनिषद में मिलता है। ऑप्शन यहाँ पर आपका ही राइट आंसर बन जाएगा। अगला है, निम्न हड़प्पा कालीन नदियां दे रखी है और उनके किनारे बसी नगरों के युग्म में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, अर्थात गलत होगा। राखी गढ़ी, तो राखी गढ़ी जो है आपका घग्गर नदी के किनारे होगा। आलमगीरपुर हिंडन होगा, बनावली सरस्वती होगा, रोपड़, रोपड़ आप जानते हो पंजाब में पड़ता, वहाँ पर होगी आपका सतलुज रिवर। क्या होगी? सतलुज नदी।
तो भोगवा जो कि आप जानते हो, जो कि एक पत्तन नगर हड़प्पा कालीन आपका लोथल, वो भोगवा किनारे है लोथल। तो रोपड़ होगा सतलज ना की भोगवा। तो ये हो गया गलत ऑप्शन, यहाँ डी राइट आंसर होगा। अगला है कि मजम उल बहरीन, मजम उल बहरीन किस मुगल शासक की मूल रचना है? यहाँ पर राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन सी दारा शिकोह की। तो दारा शिकोह की है ये। तो दारा शिकोह का जन्म जो है वो सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में जो है शाहजहाँ की प्रिय पत्नी मुमताज़ महल के गर्भ से हुआ था। लेनपोल ने उसे लघु अकबर की संज्ञा भी दी थी और मजमा उल बहरीन दारा शिकोह की मूल रचना है। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक फिरोज शाह तुगलक से संबंधित नहीं है? लोक निर्माण विभाग की स्थापना बिल्कुल सही, सिंचाई कर लगाना ये भी रहा है, सैनिकों के नगद वेतन देना प्रारंभ करना ये नहीं था। तो सैनिकों को नगद वेतन देना प्रारंभ करना जो रहा है अलाउद्दीन खिलजी के समय, अलाउद्दीन अलाउद्दीन खिलजी संबंधित होगा। ऑप्शन यहाँ सी राइट आंसर बन जाएगा। ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाना इन्हीं संबंधित रहा। अगला है आपका किस सूफी संत को अनल हक यानी मैं सत्य हूँ, अनल हक यानी मैं सत्य ईश्वर हूँ की घोषणा करने के कारण मृत्युदंड दिया गया था? तो वह थी मंसूर बिन हल्लाज। ऑप्शन यहाँ सी राइट आंसर है। मंसूर एक ईरानी सूफी संत थे। इनका जन्म आठ सौ अट्ठावन ईस्वी में हुआ था। अनल हक यानी मैं ही सत्य या मैं ही सत्य हूँ या ईश्वर हूँ, इसकी जो मान्यता या घोषणा करने के कारण इनको जो है मृत्युदंड दिया गया। अनल हक की जो अवधारणा है हिंदू धर्म के अहम ब्रह्मास्मि की अवधारणा के समान है। अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही सत्य हूँ या मैं ही ईश्वर हूँ। अगला प्रश्न है कि किस मध्यकालीन शासक ने वुलर झील में एक कृत्रिम द्वीप जैनालंका का निर्माण करवाया? तो मध्यकालीन शासक है जैनुल आबिदीन। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी राइट आंसर बन जाएगा। तो वुलर झील जो कि कृत्रिम द्वीप जैनालंका का निर्माण करवाया था जैनुल आबिदीन पंद्रहवीं शताब्दी यानी चौदह सौ बीस से चौदह सौ सत्तर ईस्वी में कश्मीर का सुल्तान था। यह एक योग्य और लोकप्रिय शासक था। इसने धार्मिक सहिष्णुता की नीति अपनाई। इसने हिंदुओं के टूटे मंदिरों का पुनर्निर्माण भी करवाया। गायों के वध पर रोक लगाई। राज्य में एक बेहतर शासन व्यवस्था लागू की। जैनुल आबिदीन के जनप्रिय और धार्मिक सहिष्णुतापूर्ण कार्य के कारण इन्हें कश्मीर का अकबर भी कहा जाता है। तो जैनुल आबिदीन जिसको कश्मीर का अकबर भी कहा जाता है। अगर वुलर झील को आप पकड़ लेते कहाँ लोकेशन है तो आप जैनुल आबिदीन वहीं के रहे हैं, तो ये आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाता। आगे अगला कथन कारण है। कथन है कि भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के विकास ने जाति प्रथा को कमजोर करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। कारण रहा है कि कारण ये था कि राष्ट्रीय आंदोलन उन तमाम संस्थाओं का विरोधी था जो भारतीय जनता को बांट कर रखती थी, इसलिए जो है भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के विकास ने जाति प्रथा को कमजोर करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। कथन और कारण दोनों सही हैं तथा कारण कथन की सही व्याख्या करता है, ऑप्शन ए। अगला है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा प्रकाशित समाचार पत्र मूक नायक किस भाषा में था? मूक नायक किस भाषा में था? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा मूक नायक समाचार पत्र का प्रकाशन इक्कीस कितना माफ कीजिए इकतीस जनवरी है, तो इकतीस जनवरी इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बीस, इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बीस को प्रारंभ किया गया था इसका प्रकाशन। भाषा पूछा है तो भाषा रहा है मराठी, ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर होगा। अगला जो है कथन दिया है, इन पर आपको विचार करना है, सत्य कथन की पहचान करनी है। पहला है कि अंग्रेज जो है डच के बाद भारत आए थे, तो आप इसका क्रम आप कैसे पढ़ते हो, आपको मालूम होना चाहिए P D A D F, P D F, ठीक है, तो P D A D F है। इसका मतलब यहाँ पर ये है, पी से पुर्तगाली है, डी से यहाँ पर जो है डच है, ए से अंग्रेज है और डी से डेन है और एफ का मतलब यहाँ पर फ्रांसीसी है। तो याद रखने का तरीका थोड़ा इसे याद रख लो, P D A D F है ना, पी डी एफ बोलते हो तो पी डी एफ यानी P D A D F. तो सबसे पहले पुर्तगाली, उसके बाद डच, उसके बाद अंग्रेज। तो अंग्रेज जो है क्या है, डच के बाद आए थे। तो पहला कथन हो गया आपका सत्य। दूसरा है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना जो कि अंग्रेजों द्वारा रही है, तो अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना आप जानते हो कब हुई है, बचपन से पढ़ते चले आ रहे हो, सोलह सौ ईस्वी में। डच इंडिया कंपनी से पूर्व हो चुकी थी। डच देखोगे तो अंग्रेज से क्या है, पहले आए थे, क्योंकि डच के बाद अंग्रेज आए तो अंग्रेज से पहले डच आए थे, लेकिन डचों से पहले ही जो है ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना जो है अंग्रेजों ने अपना करवा दिया था। और डच ईस्ट इंडिया कंपनी की जो स्थापना होती है वह कब होती है, सोलह सौ दो में। तो दोनों की दोनों बातें क्या अपने आप में सत्य हैं, तो राइट आंसर ऑप्शन सी सही जवाब है। तो ये सब आपको फैक्ट दो, आप तो घटना चक्र पूर्वावलोकन जब पढ़े हैं तो उससे बेहतर फैक्ट आपको कहीं नहीं मिले, क्योंकि आर ओ आर ओ के लिए घटना चक्र आप नहीं अगर पढ़ पा रहे हैं तो आपकी आधी तैयारी बेकार गई, क्योंकि प्रैक्टिस तो करना है। घटना चक्र पूर्वावलोकन की जितनी सीरीज है, खासकर आपको हिस्ट्री, जियोग्राफी, साइंस, पॉलिटी तो कतई नहीं छोड़ना है, और हिस्ट्री, जियोग्राफी, साइंस तो बिल्कुल नहीं छोड़ना, उनको तो ज़रूर पढ़ के जाना आप, चाहे आप तैयारी करने ही बैठे उसको ज़रूर कंप्लीट कर लें। साथ में कोई अच्छी सी बुक हो आपके पास, बुक आप बहुत देख चुके होंगे वीडियो स्ट्रेटजी वाले, कौन सी बुक पढ़ें। हिंदी मीडियम है तो आप परीक्षा वाणी पढ़ लें, बेहतर है।
अगला है कि निम्नलिखित में से किस वायसराय के समय सर रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में प्रथम अकाल आयोग का गठन किया गया था? तो गठन रहा है कब? 1880 में। तो इस आयोग का उद्देश्य रहा सरकार की अकाल एवं राहत संबंध नीति निर्धारित करना था। तो यह था लॉर्ड लिट्टन के समय में, ऑप्शन ए। अगला है आपका वर्ष 1908 में सेवा सदन की स्थापना होती है किसके द्वारा? सेवा सदन की स्थापना वर्ष 1908 में किसके द्वारा की गई थी? तो ये स्थापना जो है रहे बहराम जी मालाबारी। ऑप्शन यहाँ पर आपका ये राइट आंसर है। एक अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया गया। इस आंदोलन से असंतुष्ट होकर निम्नलिखित में से किन नेताओं ने कांग्रेस को ही छोड़ दिया? तो नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट कब स्टार्ट होता है? एक अगस्त 1920 को। तो इस आंदोलन से जो है असंतुष्ट रहने वाले जो रहे व्यक्ति, यहाँ पर बिपिन चंद्र पाल लिखा तो बिल्कुल रहे हैं, एनी बेसेंट ये भी रहे, मोहम्मद अली जिन्ना भी रहे। तो इन सभी ने जो है कांग्रेस छोड़ दिया। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। उसके बाद जानते हो जो नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट रहा सहयोग आंदोलन, ये आपका जो है जब घटना घटती है चौरी चौरा की, कब? 4 फरवरी 1922, चौरी चौरा गोरखपुर उत्तर प्रदेश। घटना घटती तो गांधी जी को रोकना पड़ता अपना ये मूवमेंट असहयोग आंदोलन। तो स्थगित होता है कब? 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन। अगला, अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अधिवेशन वर्ष 1936 में किसकी अध्यक्षता में प्रारंभ हुआ था? तो 1936 में रहे स्वामी सहजानंद की अध्यक्षता में। ऑप्शन यहाँ पर आपका ई राइट आंसर बन जाएगा। तो स्वामी सहजानंद रहे अध्यक्ष और यहाँ पर महासचिव जो रहे हैं चुने गए थे वो थे एन जी रंगा। ये थे अध्यक्ष और ये थे क्या? महासचिव, महासचिव रहे हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित घटनाओं पर आपको विचार करना यानी क्रोनोलॉजी है। साइमन कमीशन का गठन कब होता है? तो भारत में तो 1928 में पहुंचता है, गठन इसका जो हो जाता है वह 1927 में ही। पूना पैक्ट, तो पूना पैक्ट कब का है? तो वर्ष रहा 1932 का, 1932 होगा। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन है, तो दूसरा जो गोलमेज सम्मेलन रहा वो कब का है? तो 1900 आप क्या कहोगे, इकतीस। और जलियांवाला बाग हत्याकांड बहुत ही एग्जाम में पूछा जाता है, 13 अप्रैल 1919। तो यहाँ पर पूछा है क्रोनोलॉजी। तो पहले क्या है आपका? 4 है, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस के बाद आता है आपका सत्ताईस यानी एक हो जाएगा। उसके बाद हो गया इकतीस यानी तीसरा आ जाएगा, फिर है बत्तीस यानी दूसरा। तो चार एक तीन दो, ऑप्शन यहाँ बी राइट आंसर है। अगला पुस्तक दिया और उनके लेखक कौन सा यहाँ पर सही यानी नहीं है, गलत दिया है। बंच ऑफ ओल्ड लेटर्स के लेखक जवाहरलाल नेहरू को बताया गया, बिल्कुल सही है। लाइफ डिवाइन के लेखक रहे अरविंद घोष, ये भी सही है। इंडियन फिलासफी, इंडियन फिलासफी पुस्तक के लेखक कौन है? तो यहाँ अलेक्जेंडर डफ को बताया गया। डफ की आप जानते हो डॉक्टर राधाकृष्णन सर्वपल्ली है, डॉक्टर राधाकृष्णन सर्वपल्ली होंगे आपके, राधाकृष्णन सर्वपल्ली। तो सुमेलित यही नहीं, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर बन जाएगा। द रिडल्स इन हिंदुइज्म, इसके डॉक्टर अंबेडकर रहे, बिल्कुल सही। अलेक्जेंडर डफ की अगर फेमस पुस्तक की बात की जाए तो अलेक्जेंडर डफ की जो प्रसिद्ध पुस्तक है वो इंडिया एंड इंडियन मिशन है, India and Indian mission, Indian mission. आगे, निम्नलिखित में से किस भारतीय नेता ने मार्ले मिंटो सुधारों यानी भारत परिषद नियम उन्नीस सौ नौ को तैयार करने में विशेष भूमिका निभाई थी? तो वह रहे कौन? गोपाल कृष्ण गोखले। तो गोपाल कृष्ण गोखले ने उन्नीस सौ छह में इंग्लैंड जाकर उन्नीस सौ नौ के मार्ले मिंटो सुधारों को बनाने में विशेष भूमिका निभाई थी। मार्ले मिंटो जो अधिनियम सुधार है वो वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में रहा है। तो यह अधिनियम मार्ले मिंटो अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ नौ में जो है पारित हो, माफ़ कीजिए उन्नीस सौ उन्नीस नहीं उन्नीस सौ नौ। तो मार्ले मिंटो अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ नौ में पारित हुआ था। इस अधिनियम द्वारा मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र तथा सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया गया था। तो अक्सर आपसे एग्जाम में ये भी पूछा जाता है निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र तथा सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया गया था। तो वो एक्ट है मार्लो मिंटो एक्ट उन्नीस सौ नौ का, जिसको कि भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ भी कहा जाता है। तो इसको तैयार करने में विशेष भूमिका निभाने वाले गोपाल कृष्ण गोखले रहे हैं, गांधी जी के गुरु। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? सिद्धांत और उनकी प्रतिपादक दिए हैं। बेकर सिद्धांत के प्रतिपादक N Kildare, zero base budgeting के पीटर पायर, क्षतिपूरक राजकोषीय सिद्धांत का प्रतिपादन जो है वो जॉन, जॉन मेनार्ड के द्वारा रहा, जॉन मेनार्ड कीन्स।
तो क्षतिपूरक राजकोषीय सिद्धांत जो रहा वो जॉन मेनार्ड जॉन मेनार्ड कीन्स द्वारा रहा है। ये प्रतिपादक रहे इसके। टोबिन टैक्स के जेम्स टोबिन, तो सब सही है। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही नहीं है, ऑप्शन सी सही जवाब। निम्नलिखित कौन में से कौन मौद्रिक नीति के मात्रात्मक उपकरण नहीं है? तो मात्रात्मक की बात की गई है तो आप जानते हो सी आर आर और आर आर हो गए आपका, है ना, खुले बाजार की क्रियाएं हैं। प्राथमिक क्षेत्र ऋणदान नहीं होगा। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब बन जाएगा, क्योंकि मात्रात्मक नहीं है, यह क्वालिटेटिव है, गुणात्मक है। आगे बढ़ते हैं। वसूली या अधिप्राप्ति मूल्य न्यूनतम समर्थन मूल्य से क्या होता है? अधिक सदैव या सदैव कम या बराबर उसके, या उससे बराबर या उससे कम ही हो सकता है। तो वसूली या अधिप्राप्ति मूल्य न्यूनतम समर्थन मूल्य से क्या है? बराबर या उससे अधिक हो सकता है, लेकिन कम नहीं हो सकता। तो जब बाजार में अनाजों के दाम गिर जा गिरते रहे होते हैं तो सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर किसानों से अनाज खरीद कर उनके हितों की रक्षा करती है। यह एक प्रकार की बीमा कीमत होती है। इसकी घोषणा सरकार फसल बोने से पहले करती है। वसूली या अधिप्राप्ति मूल्य वह मूल्य होता है जिसकी घोषणा रबी तथा खरीफ के समय करती है सरकार, और इसी मूल्य पर सरकार अनाज खरीदती है। और वसूली मूल्य की घोषणा बुआई के बाद यानी कटाई के समय की जाती है। यह एमएसपी के बराबर या उससे अधिक हो सकती है, किंतु कम नहीं हो सकती। अगला है कि किसी देश की अर्थव्यवस्था की जो विकासमान स्थिति में जीडीपी में किस क्षेत्र का योगदान निश्चित रूप से बढ़े विकासमान स्थिति में, तो वह कौन सा होगा? तो सिंपल सी बात, सर्विस सेक्टर होगा। सर्विस सेक्टर यानी तृतीयक क्षेत्र होगा। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। तो किसी देश की अर्थव्यवस्था का जो विकास जैसे जैसे होता है, जीडीपी में जो है वो सर्व सेवा क्षेत्र का जो योगदान है वो बढ़ता जाता है तीसरे क्षेत्र। अगला है पोषणीय उपभोग तथा उत्पादन का संबंध किस सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से है? तो सत्रह एस डी जी है, तो उनमें से कौन सा होगा पोषणीय उपभोग तथा उत्पादन? तो राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन बी, एस डी जी ट्वेल्व। चौथा जो बात करता है वो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की बात करता है। ग्यारह जो नंबर है वो समुत्थानशील शहर तथा समुदाय की बात करता है। एस डी जी नाइन की बात की जाए या उद्योग नव परिवर्तन तथा अधोसंरचना की बात करता है। अगला है कि मुद्रा जो स्कीम है, तो मुद्रा जो स्कीम है इसका प्रारंभ वर्ष कौन सा होगा? तो मुद्रा इसी में छुपा हुआ है पंद्रह, तो इस तरह थोड़ा रिदम बनाइए, मुद्रा पंद्रह, मुद्रा पंद्रह, तो पंद्रह यानी दो हज़ार पंद्रह, तो इस तरह आप याद रखिएगा। तो मुद्रा बेसिकली जो स्कीम है इसकी जो घोषणा है वर्ष का जो बजट रहा है दो हज़ार पंद्रह सोलह के बजट में जो है ये इसकी जो है घोषणा की गई थी।
तो मार्च के बाद होगा नहीं, आठ अप्रैल, आठ अप्रैल 2015 को यह स्कीम क्या है, स्टार्ट हुई थी। जो मुद्रा स्कीम है, इस योजना का में जो है जो सूक्ष्म है यानी माइक्रो स्तर पर जो उद्यमशीलता है, इनको जो है फंडिंग के द्वारा प्रोत्साहित करने की जो है धारणा आधारित है। इसके अंतर्गत ऋण की तीन श्रेणियां होती हैं, शिशु, किशोर और तरुण। तो शिशु के लिए नहीं पचास हज़ार तक है ऋण, कितना पचास। जो किशोर है इनको पचास हज़ार से लेकर की पाँच लाख तक है। तीसरा जो तरुण है पाँच लाख से लेकर के दस तक इनकी लोन की सुविधा आती है। अगला है आपका अखिलेश रंजन कमेटी। अखिलेश रंजन कमेटी का संबंध किससे है? तो अखिलेश रंजन कमेटी का संबंध डायरेक्ट टैक्स कोड से है। ऑप्शन यहाँ पर सी राइट आंसर बनेगा। अखिलेश रंजन कमेटी का गठन जो है वर्ष 2017 में पुराने आयकर कानून के स्थान पर डायरेक्ट टैक्स कोड प्रतिस्थापित करने के लिए किया गया था। कमेटी ने विभिन्न सुझावों के साथ केंद्र सरकार की अपनी रिपोर्ट 2019 में जो है सौंप दी है। अगला प्रश्न नंबर है बयासी। संगठन दे रखे और उनकी स्थापना वर्ष है, कौन सा गलत है आपको बताना है। आईडीबीआई, आईडीबीआई की स्थापना कब बताई जा रही है? चौंसठ बिल्कुल है। आईएफसीआई, तो आईएफसीआई की स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस है, यह भी सही है। आईडीएफसी की बात की जाए तो सड़सठ, उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे, तो यह भी सही है। आईसीआईसीआई इसकी स्थापना होती है पाँच जनवरी उन्नीस सौ पचपन, न कि पंचानवे, उन्नीस सौ पचपन होना चाहिए था, तो इसलिए ये अब क्या है आपका गलत है। ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब बन जाएगा, उन्नीस सौ पंचानबे नहीं पचपन। अगला है कि बैंकिंग के संदर्भ में जो लैब है इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पर फुल फॉर्म बताना है लैब का। तो ये बैंकिंग एरिया संबंधित तो, तो ये है आपका जो लैब है, इसकी जो घोषणा है ना वह जो बजट रहा उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे का, उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे के बजट में घोषित किया गया था लैब। यह बैंक निजी क्षेत्र के अंतर्गत जो होते हैं उनके लिए, तो लैब यहाँ पर हो जाएगा लोकल एरिया बैंक। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी राइट आंसर। तो जो 2014 में थी कौन सी कमेटी? नचिकेता मोर समिति। तो नचिकेता मोर कमेटी ने जो है 2014 की अपनी रिपोर्ट लैब के विस्तार को वित्तीय समावेशन ही तो आवश्यक माना था। तो विकेंद्रीकृत बैंकिंग प्रणाली की दिशा में ये एक महत्वपूर्ण कदम रहा है।
अगला है आपका वर्गसन मापदंड संबंधित किससे होगा? वर्गसन मापदंड। राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन बी, कल्याण अर्थशास्त्र से। अगला है कि ऋण की सीमाओं में परिवर्तन करना साख नियंत्रण की कौन सी रीति के प्रयोग द्वारा संभव है? तो यह होगा गुणात्मक साख नियंत्रण। ऑप्शन यहाँ पर ही राइट आंसर है। निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है और इसमें से जो है भारत की जो कोर क्षेत्र है, कोर सेक्टर में शामिल नहीं है, तो कोर सेक्टर में आठ हैं। कौन कौन से आठ कोर सेक्टर हैं आपके? तो पहला आपका है कोयला, दूसरा है आपका कच्चा तेल, कच्चा तेल है। तीसरा जो कोर सेक्टर है वह प्राकृतिक गैस है, प्राकृतिक गैस। चौथा जो कोर सेक्टर है वो हो आपका रिफाइनरी उत्पाद है, रिफाइनरी उत्पाद। पांचवा जो कोर सेक्टर है वह उर्वरक होगा। छठा जो है आपका इस्पात होगा, यानी स्टील है। छठा जो है आपका कोर सेक्टर है इस्पात, सीमेंट भी तो है, सीमेंट होगा। उसके बाद आठवां आपका हो जाएगा इलेक्ट्रिक, यानी विद्युत। विद्युत भी तो आपका कोर सेक्टर है, रीढ़ है, बिना बिजली के काम ही नहीं चलेगा। तो ये है आठ, इसमें से कौन सा नहीं है आपको बताना है। तो कोयला एवं उर्वरक भी तो है, रसायन यहाँ पर नहीं है आपका, रिफाइनरी उत्पाद है, कच्चा तेल है, सीमेंट है, तो दो नहीं है आपका, तो केवल और केवल दो। राइट आंसर ऑप्शन बी सही जवाब है। निम्नलिखित पर आपको विचार करना है कि कौन से रूपांतरित तने की उदाहरण है। रूपांतरित तना पहला यहाँ पर आपको दिख रहा है अदरक, ये भी तना है, लिली ये भी है, हल्दी भी है, प्याज भी, सब तने ही। ऑप्शन यहाँ पर डी राइट आंसर होगा, उपरोक्त सभी। तो तना आप जानते हो, तने का तन जो तना जो होता है वो पौधे का वह भाग होता है जो प्रकाश की तरफ वृद्धि करता है, यह प्रांकुर से विकसित होता है और पौधे का प्रारोह तंत्र बनता है। तो सभी जो है रूपांतरित तने के क्या है उदाहरण है। अगला आपका निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, कौन से सही सुमेलित है आपको बताना है। थैलोफाइटा स्पाइरोगाइरा है, ब्रायोफाइटा मांस हो गया आपका, और टेरिडोफाइटा जो है फर्न है। उपरोक्त तो सभी ऑप्शन यहाँ डी राइट आंसर बन जाएगा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित तो है यहाँ पर? माइटोकॉन्ड्रिया की खोज अल्टमैन, प्रोटीन की फैक्ट्री खोज, तो प्रोटीन की फैक्ट्री है राइबोसोम, केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने, सभी सही सुमेलित ऑप्शन डी। तो माइटोकॉन्ड्रिया की खोज कब की गई है? अठारह सौ छियासी। किसके द्वारा? अल्टमैन के द्वारा।
तो माइटोकॉन्ड्रिया को ही क्या है, कोशिका का ऊर्जा गृह भी कहा जाता है। राइबोसोम यानी कि जो प्रोटीन की फैक्ट्री है जिसमें कि राइबोसोम आरएनए तथा प्रोटीन के बने होते हैं, इसका प्रमुख जो कार्य है वो प्रोटीन का संश्लेषण है, इसलिए इसे प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। केंद्रक है आपका, केंद्रक की जो खोज है वो अठारह सौ इकतीस ईस्वी में रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। अगला कि बाजार में इनो के नाम से बिकने वाला जो एंटासिड होता है यह है क्या बेसिकली? सही जवाब यहाँ पर बन जाएगा आपका या मैग्नीशियम एल्बा होता है, ऑप्शन ए राइट आंसर बन जाएगा। तो जो इनो है ये जानते हो आप, पेट की जो अम्लता एवं गैस है इसको दूर करने में सहायक होता है। निद्रा रोग या स्लीपिंग सिकनेस नामक बीमारी जो उत्पन्न होती है वह किसके द्वारा? तो निद्रा रोग या स्लीपिंग सिकनेस नामक बीमारी को प्रोटोजोआ द्वारा उत्पन्न होती है, ऑप्शन ए राइट आंसर बन जाएगा। यह एक परजीवी है, सीसी मक्खियों के शरीर में आश्रय लेता है और इन मक्खियों के काटने से रोगाणु शरीर में प्रवेश कर जाते हैं सीसी मक्खी द्वारा। अगला है कि जो सीटी स्कैन या कंप्यूटर टोमोग्राफी एक्सरे परीक्षण में कौन सी किरणें प्रयोग में लाई जाती हैं? तो यहाँ से आप एक्सरे पढ़ लिए तो एक्सरे किरणें लगा दिए, बात बिल्कुल आपकी बन गई। तो एक्सरे जो परीक्षण है एक्सरे किरणों द्वारा। तो सीटी स्कैन या कंप्यूटर फोटोग्राफी एक्सरे किरणें, एक्सरे जो परीक्षण है इसमें एक्स किरणों का प्रयोग मिलाई जाती है, इसके द्वारा शरीर के जो अंदरूनी अंग हैं उनको देखा जाता है तथा रोगों का क्या है पता लगाया जाता है। अगला है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? जो कास्टिक सोडा होता है वो सोडियम हाइड्रोक्साइड है, एप्सम साल्ट जो है मैग्नीशियम सल्फेट है, नीला जो थोथा वो कॉपर सल्फेट होता है। वॉशिंग पाउडर की बात की जाए तो वॉशिंग जो पाउडर है यह जो है आपका सोडियम कार्बोनेट होता है, ना कि बाइकार्बोनेट। और जो कि सोडियम बाइकार्बोनेट की बात की जाए तो आपका वो यहाँ पर वॉशिंग पाउडर है तो सोडियम कार्बोनेट होगा, ठीक है, सोडियम कार्बोनेट। और अगर पूरा का पूरा सोडियम बाइकार्बोनेट होगा तो ये क्या होता है, तो ये बेकिंग जो सोडा है वो होता है, बेकिंग सोडा। यहाँ पर अगर बेकिंग सोडा लिखा होता तब होता आपका सोडियम बाइकार्बोनेट। वॉशिंग पाउडर है तो केवल और केवल सोडियम कार्बोनेट होगा, ना कि sodium bi sodium bicarbonate baking soda होता है। आगे निम्नलिखित में से किस एक को सामान्य रूप से टेफ्लॉन के नाम से जाना जाता है? टेफ्लॉन, तो टेफ्लॉन जो है ये पॉली टेट्राफ्लोरोएथिलीन को सामान्य रूप से कहते हैं।
ऑप्शन यहाँ सी राइट आंसर है। अगला है कि मानव के संपूर्ण शरीर या अंगों में असामान्यता या विकृति का पूर्ण सही पता लगाने हेतु निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो वह है एम आर आई आप कराते हो, M R I magnetic resonance imaging. Option यहाँ पर आपका ए राइट आंसर होगा। ऑटो एनालाइजर है, तो ऑटो एनालाइजर जो है ग्लूकोज, यूरिया, कोलेस्ट्रॉल आदि की जांच हेतु प्रयुक्त होता है। इलेक्ट्रो कार्डियो, कार्डियो आ गया तो सिंपल सी बात भाई हृदय, तो इलेक्ट्रोकार्डियो जो होता है वो हृदय की विकृतियों का पता लगाने के लिए प्रयुक्त होता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित तो नहीं है? पहला है कि जो सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट है आपका, यह आगरा में है, बात बिल्कुल सही। राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्थान कहाँ पर है? तो यह हैदराबाद में है, बिल्कुल सही। उच्च रक्षण पशु रोग प्रयोग संस्थान कहाँ? भोपाल में है, यह भी आपका सही है। राष्ट्रीय दृष्टिहीन संस्थान कहाँ पर है? नई दिल्ली बताया गया। तो राष्ट्रीय दृष्टिहीन संस्थान आपका यूके उत्तराखंड में है, देहरादून में। तो ये देहरादून में, ठीक है, देहरादून यूके, यूके नहीं उत्तराखंड, ठीक है। तो ये नई दिल्ली में, यहाँ बताया गया जो कि गलत होगा। तो राइट आंसर ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब बन जाएगा। अगला है आपका कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? पहला यहाँ पर दिया जो कलाई की अस्थि, इसको कार्पल्स कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो कलाई की अस्थि क्या है? कार्पल्स बताया गया, तो कलाई की अस्थियों को आप कार्पल्स कहते हो, बात बिल्कुल सही है। अगर हाथ की होती है, यानी जो कलाई है, कलाई की अस्थि तो कार्पल्स होगी, हथेली की हथेली की जो अस्थियाँ उनको मेटाकार्पल्स कहते हो। अगला है कि उपास्थि के चारों ओर पाई जाने वाली जो झिल्ली है, तो प्रत्येक उपास्थि के चारों ओर पाई जाने वाली जो झिल्ली है जिसको कहा जाता है, यहाँ पर लिखा हुआ है कार्ड्रियम, तो कार्ड्रियम नहीं होगा, क्या होगा? पेरिकार्डियम, पेरी, यहाँ पर पेरी होना चाहिए, तो पेरिकार्डियम ये पूरा होगा। तो यहाँ पर दूसरा है क्या, गलत लिखा है, सही सुमेलित नहीं है। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर आपका बी सही जवाब बन जाएगा। पसलियों को आपस में जोड़ने वाली जो अस्थि है स्टर्नम होती, तो ये सही है, तो बी आपका सही जवाब बन जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्य यकृत द्वारा नहीं किया जाता है? यकृत द्वारा लीवर। हिपैरिन नामक प्रोटीन का उत्पादन करता है यकृत। फाइब्रोजिन नामक प्रोटीन का उत्पादन भी करता है। शरीर के ताप को बनाए रखता है यकृत। तो सभी तो सही है। यकृत आप जानते हो जो कि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। तो सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है मानव शरीर की? यकृत है, जो कि फाइब्रोजिन नामक प्रोटीन का उत्पादन यकृत से ही होता है, जो कि रक्त का जो थक्का है उसको बनाने में मदद करता है। और हिपैरिन नामक जो प्रोटीन है इसका उत्पादन यकृत के द्वारा होता है, जो शरीर के अंदर का रक्त को जमने में मदद करता है। तो शरीर के अंदर जो रक्त है उसको जमने से रोकता है, तो यह हिपैरिन नामक प्रोटीन है, लीवर ही बनाता है। और फाइब्रोजन नामक प्रोटीन भी लीवर बनाता है, जिसका काम होता है कि रक्त का जो थक्का है उसको बनाने में मदद करता है।
साथ ही साथ जो लीवर वो शरीर के तापमान को भी बनाए रखता है। वसाओं का जो इमल्सीकरण करना है, तो इमल्सीकरण कौन करता है? तो पित्ताशय में जो जमा होता है पित्तरस, उसके द्वारा किया जाता है। पित्त जो है पीले हल्के रंग का क्षारीय द्रव होता है, जिसका पीएच मान क्या है, सेवन पॉइंट सेवन होता है। तो यह नहीं होगा क्योंकि पित्तरस द्वारा होता है, पित्ताशय में उपस्थित, उसके द्वारा वसाओं का इमल्सी, ऑप्शन डी। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन एक जठर में रस नहीं पाया जाता है? कौन एक जठर रस में नहीं पाया जाता है? तो जठर रस में आपको क्या मिलता है? रेनिन है, पेप्सिन है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, लेकिन ट्रिप्सिन नहीं होगा। जो आपका ट्रिप्सिन है, ये ट्रिप्सिन के साथ ट्रिप्सिन है, माइलेज है, लाइपेज है, ये जो एंजाइम होते हैं ये अग्नाशय निकलने, अग्नाशय से निकलने वाली अग्नाशयी रस में होता है। तो ऑप्शन यहाँ पर डी आपका राइट आंसर बन जाएगा। अगला प्रश्न नंबर हंड्रेड है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य, गलत। पहला है कि जीन अनुवांशिक क्रिया की मूल इकाई होती है, जो कि बिल्कुल सही है। दूसरा है कि यह आरएनए में पाया जाता है, तो आरएनए नहीं डीएनए, तो डीएनए का छोटा खंड होता है जिसमें अनुवांशिक कूट निहित रहता है, जीन कहलाता है, तो आरएनए नहीं डीएनए। तो दूसरा है गलत, तो केवल और केवल बी ऑप्शन यहाँ दूसरा हो जाएगा, क्या है, गलत है। पहला सत्य है तो दूसरा गलत, ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब है। अगला प्रश्न आपका रीजनिंग का प्रश्न है कि रवि ने पूर्व की ओर चलना प्रारंभ किया। कोई रवि है भाई, ले लो रवि को, पूर्व की ओर चल रहे हैं, पूर्व की, अच्छा इधर ना हो, दक्षिण, पूर्व की ओर चल रहे हैं रवि, पूर्व की ओर चलना प्रारंभ किया और एक किलोमीटर चलने के उपरांत, एक ही किलोमीटर चल रहे हैं, एक किलोमीटर चलने के उपरांत वह दक्षिण की ओर मुड़ जाता है और पाँच किलोमीटर चलता है। दक्षिण की ओर मुड़ते हैं और पाँच किलोमीटर चलते हैं। पुनः वह पूर्व की ओर मुड़ता है तो पुनः पूर्व की ओर मुड़ता और दो किलोमीटर चलता है, दो किलोमीटर चलते हैं। अंतिम बार वह उत्तर की ओर मुड़ता है और नौ किलोमीटर चलता है, तो अंतिम ओर नौ किलोमीटर चलते हैं ये उत्तर की ओर मुड़ करके। अपने प्रारंभिक बिंदु से वह कितनी दूरी पर है? प्रारंभिक बिंदु ये रहा है और उत्तर की ओर चलते हैं ये यहाँ से, तो यहाँ से यहाँ की दूरी जो पूछी जा रही है, यहाँ से यहाँ की जो दूरी है वो कितनी है? तब यहाँ की दूरी जो है दो किलोमीटर, तो यहाँ भी आपकी क्या है, दो होगी, तो दो ये है और एक ये है, तो दो और एक कितना हो जाएगा, टोटल हो जाएगी आपकी पूरी की पूरी तीन। ये टोटल नौ है, टोटल ये नौ है, तो यहाँ तक क्या है, पाँच है, ये भाई पाँच ही तो है, तो यहाँ तक अगर पाँच है तो ये पूरा ऊपर का पोर्शन कितना होगा, चार होगा। तो यहाँ पर पाइथागोरस प्रमेय लगा दो आप, इधर का चार है यानी लंब चार है, आधार तीन है, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका फोर स्क्वायर, यानी four square plus three square under root कितना हो जाएगा, चार चौक सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस अंडर रूट, मान कितना आ जाएगा पाँच। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब बन जाएगा। आगे बढ़ते हैं तो बी राइट आंसर है। अगला प्रश्न नंबर है आपका दूसरा, किसी निश्चित कूट भाषा में पंद्रह सात सौ नवासी को यक्स टी जेड ए यल और तिरालीस सौ छियालीस को एन पी एस यू के रूप में लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में तेईस चौवन नौ को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो यहाँ पर तो सब अलग ही अलग हैं भाई। तो यहाँ पर जो यक्स लिखा है इसका मान एक है, यानी इस तरह आप कह सकते हो कि एक का मान यक्स है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर संख्या के हिसाब से ही लिखना है। तो दो की जगह क्या लिखोगे यहाँ पर, यहाँ पर आपको कहीं दो दिख रहा है, चलिए दो को छोड़ दो आप, यहाँ पर तीन है, तीन की जगह आप क्या लिखो, तीन की जगह यहाँ पर आपको दिख रहा है पी, तो पी लिख लो। पाँच है, पाँच की जगह आपको क्या दिख रहा है, पाँच की जगह है टी, तो टी लिख लो आप, पी टी। इसके बाद क्या लिखना है, पाँच हो गया चार, चार की जगह आप क्या लिखोगे, पहला थोड़ा डाउट दिखा, चार की जगह यहाँ पर लिखा हुआ है यस, तो आप यस लिख लो। नौ की जगह क्या लिख लो, नौ यहाँ पर है तो नौ की जगह यहाँ पर लिखा हुआ है यल, देख रहे हो इसके अंतिम में यल, तो नौ की जगह यल है, यल लिख लो। और पी टी एस एल का आपको कहीं दिख रहा है, यहाँ पर है आपका पी टी एस एल, तो यहाँ पर आप क्या करिए कि इसको जो दो यहाँ, इसको आप जो है लिखिए तेईस छियालीस, ठीक है, इसको आप करेक्शन यहाँ पर कर लीजिए, इसकी जगह होना चाहिए तेईस छियालीस। बाकी आप लोग कमेंट करिए, यहाँ पर जो है तेईस छियालीस होगा तब ये आपका राइट आंसर बन जाए, ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब बन जाएगा। यहाँ पर आप दो रख लोगे कि दो जगह क्या आ जाएगी यन, तो यहाँ पर जो है आपका यन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ जो तिरालीस छियालीस लिखा है यहाँ तेईस छियालीस होना चाहिए, यहाँ पर थोड़ा त्रुटि है, तो ऑप्शन सी आएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी, तो यहाँ पर लिखा है सात, सात दुनाई चौदह, चार अट्ठारह, अट्ठारह दुनाई छत्तीस, चार चालीस और चालीस दुनाई अस्सी, चार चौरासी, चौरासी आपको ऑप्शन में दिख रहा है। चलिए देखिए चौरासी, चौरासी दुना कितना हो जाएगा आप एक सौ अड़सठ, चार बहत्तर, तो इस तरह। तो यहाँ पर क्या कर लो, दो गुणे दो कर लो और प्लस चार कर लो, तो बराबर आ जाएगा अट्ठारह। यहाँ पर अट्ठारह या फिर अट्ठारह गुणे दो कर लो, अट्ठारह गुणे दो प्लस चार, तो अट्ठारह गुणे दो प्लस चार बराबर कितना आ जाएगा चालीस। और चालीस यहाँ पर आ, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए भाई, चालीस गुणे दो कर लो प्लस आप चार कर लो, सब में चार, तो चौरासी आ जाएगा। अरे चौरासी हो गया। फिर चौरासी की यदि आप करोगे चौरासी गुणे दो प्लस चार, तो चौरासी दुना हो जाएगा एक सौ अड़सठ प्लस चार एक सौ बहत्तर आ जाएगा। फिर एक सौ बहत्तर को आप कर लो गुणे दो, तो एक सौ बहत्तर गुणे दो प्लस चार तब ये कितना हो जाएगा, तीन सौ अड़तालीस आ जाएगा। इसका मतलब क्या, यहाँ पर आपका चौरासी आएगा, यही बन जा रहा ऑप्शन यहाँ पर बी राइट आंसर होगा। अगला है कि यदि एक यदि आप एक से सौ तक की सभी संख्याएं लिखते हैं तो कितनी बार तीन लिखते। छोटी है तो आप लिख के ही देख लो भाई। एक तो दस तक, एक से दस तक के बाद में तीन आएगा, फिर उसके बाद तेरह वाला हो जाएगा तीन, फिर तेईस वाला हो जाएगा, तेईस के बाद जो उनतीस हो, उनतीस के बाद तीस, तो यहाँ पर भी होगा तीस, फिर इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, यहाँ पर दो बार आ रहा, ध्यान दीजिए दो बार है, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस। इसके बाद आपका चालीस के बाद आप क्या करेंगे, तिरालीस आ जाएगा, तिरालीस, तिरपन, तिरसठ, तिहत्तर, तिरासी, तिरानबे। अब तीन तो आएगा नहीं कहीं, अब गिन लो, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ छः है, यहाँ दो बार आया तो छः सात आठ हो जाएगा, ये नौवां हो जाएगा, नौ, ये दस, ये ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, तो बीस तीन है यहाँ पर। तो राइट आंसर आपका क्या बनेगा भाई, बीस, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर होगा आपका। आगे निम्नलिखित श्रृंखला को सही विकल्प द्वारा पूर्ण कीजिए। दो चौक आठ, दो चौक आठ है, तीन, तीन दूनी छः कर लो, तीन दूनी छः, फिर छः त्रिक अट्ठारह यानी तीन, फिर दो तीन चार, यहाँ पर चार कर लो, तो अट्ठारह चौक बहत्तर आना चाहिए यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर चार चलेगा, फिर आठ पाँच यानी चार पाँच, यहाँ चार पाँच छः चल रहा, चार छंग चौबीस, छः कर लो तो चार छंग दो सौ चालीस आ जाएगा। इस तरह सीरीज चलेगा आपका। तो दो ऊपर क्या है, दो तीन चार चल रहा, नीचे फिर चार पाँच छः, इस तरह चलेगा। तो राइट आंसर क्या आना चाहिए, बहत्तर, ऑप्शन यहाँ पर सी राइट आंसर है। अगला है कि पिता की आयु उसके दो पुत्रों की आयु के योग की दोगुनी है, बीस वर्ष पश्चात पिता की आयु दोनों पुत्रों की आयु के योग के बराबर हो जाएगी, पिता की वर्तमान आयु क्या है। अब आप जो है एक्स वाई जेड जो भी करके लगाते हो, जैसा भी हो अपना, ठीक है। तो यहाँ पर छोटा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है प्रश्न, तो आपको बिल्कुल मैं आंसर से ही पुट कर पुट करके देखता हूँ, ठीक है। पहला यहाँ पर चालीस दिया है, अगर हम चालीस ऑप्शन ऑप्शन को लेकर चलें तो पिता की जो आयु उसके दो पुत्रों की आयु की योग की बराबर है। तो वर्तमान अगर आयु पिता की चालीस वर्ष है तो उसके जो दो पुत्र हैं उनकी आयु की जो है वो दोगुनी होगी। तो पिता की कोई आयु होगी, उनको दोनों को जोड़ोगे तो उसकी दो गुनी जो है ये कितनी है, ये चालीस है, तो यहाँ पर लगभग आपका बीस होना चाहिए। ये तो पिता की लड़कों की आयु पंद्रह पाँच होगी, जोड़ो योग जो है बीस आना चाहिए। तो दस दस अगर हम ले लें तो यहाँ पर क्या है, दस दस हो गई बच्चों की आयु और उनके पिता तो पुत्रों की आयु, पुत्रों की आयु का योग तो दस दस बीस का दो गुना, दो गुना ले लो चालीस, तो चालीस वर्ष हो गया। फिर बीस वर्ष बाद की बात की जा रही है, अगर वर्तमान आयु पिता की चालीस है तो बीस वर्ष बाद साठ हो जाएगी, साठ वर्ष पिता की आयु होगी, तो पिता की आयु जब साठ वर्ष हो जाएगी तो बीस वर्ष पश्चात बच्चों की आयु कितनी होगी, जिनकी दस दस साल है इनकी कितनी आयु हो जाएगी, तीस तीस साल भाई, बीस बीस जुड़ जाएगा इसमें बच्चों की, बीस वर्ष बाद दस बीस वर्ष और बढ़ जाएंगे ना, तो दस साल के हैं तो बीस साल बाद तीस वर्ष के हो जाएंगे, तीस तीस वर्ष हो गए, तो क्या आप बन रहा पुटअप, तो तीस तीस साठ, तो यानी पहला ऑप्शन ही आपका यहाँ पर आंसर आएगा। पुटअप करके यहाँ देखेंगे, बाकी एक्स वाई जेड करके आप लोग लगाइए। आगे बढ़ते हैं, तो कितनी जल्दी दिमाग आपका काम करता है आपको देखना है। एग्जाम में नीचे दिए गए शब्दों को सार्थक क्रम में व्यवस्थित कीजिए, ठीक है, तो आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपके लिए रहेगा। नीचे दिए गए शब्दों को सार्थक क्रम में जो है उपस्थित व्यवस्थित करना है। तो प्रस्तुति है, संस्तुति है, आगमन है, चर्चा है और परिचय है। तो सबसे पहले कोई आएगा, आगमन होगा, फिर उसके बाद भाई परिचय देगा अपना, है ना, आएगा परिचय होगा उससे, तो परिचय ले लोगे, तो तीन पाँच परिचय होगा। उसके बाद क्या होगा, परिचय दिया अपना, फिर अपनी प्रस्तुति की है, प्रस्तुति जो भी आपको उसको करना है, प्रस्तुति यानी यह कहा गया। प्रस्तुति करने के बाद प्रस्तुति दी तो फिर चर्चा हो रही उस पर, चर्चा हो जाएगी, नीचे आ आएगा। चर्चा के बाद लास्ट में क्या अंत में संस्तुति होती है, तो संस्तुति यानी दो। तो इस तरह इसको जो है आपको व्यवस्थित करना था सार्थक क्रम में, ठीक है। तो तीन पाँच एक चार दो इस तरह होगा इसका राइट आंसर। तो ऑप्शन यहाँ पर कौन सा बन रहा है, तीन पाँच एक चार दो, ऑप्शन ही राइट आंसर है। आगे अगला है कि उसे चुनिए जो अन्य तीन से क्या है, भिन्न है। बड़ी संख्याएं दे रखी हैं भाई, तो सबसे पहले आप क्या लगा, दिमाग लगा लो, इनको जोड़ लो। नौ तीन अगर बारह हो रहा है, बारह आठ कितना हो रहा है, बीस हो रहा है। सात पाँच बारह, बारह नौ इक्कीस हो रहा है, यानी एकल अंक जोड़ लो, आठ आठ सोलह पाँच इक्कीस हो रहा है, नौ छः पंद्रह छः इक्कीस हो रहा है। तो सभी का योग क्या है, इक्कीस आ रहा है, लेकिन इसका बीस आ रहा है, तो यहाँ ये क्या है, अन्य तीन से भिन्न है, ऑप्शन ही राइट आंसर बन जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित समूह में कौन सा इसमें नहीं, इसमें से नहीं है। आँख दिया है, कान दिया है, दांत दिया है, टुड्डी दिया है। आँख का काम क्या है, देखते हो आप, आँख का काम देखना होता है। कान का काम सुनना है। दांत का काम क्या, आप कुछ न चबाते हो, कोई चीज़ चबाना हो गया। टुड्डी, टुड्डी क्या कर रगड़ते हो, टुड्डी का काम क्या है, टुड्डी तो देखते वाले देखता हो, कोई काम थोड़ी है। कुछ अगर मुंह में आप डला रहे तो लुपर लुपर ऊपर नीचे होती थोड़ा मुंह के साथ, है ना, तो कोई काम नहीं इसका बेसिकली टुड्डी, तो कोई विशेष उपयोग यहाँ पर नहीं देख पा रहे। टुड्डी हो गई इनसे अलग तीनों से, तो राइट आंसर ऑप्शन डी टुड्डी। ए बी सी से अमीर है, ए जो है वो बी से अमीर है, ए क्या है, बी से अमीर है, तो बी से अमीर कौन है, ए है, तो B is less than A. C जो है वो ए से अमीर है, सी क्या है, ए से अमीर है, तो यहाँ पर सी जो है वो बड़ा होगा, ए छोटा होगा। उसके बाद डी सी से अमीर है, यानी डी सी से अमीर है, तो डी आपका बड़ा है, D is greater than C. और ई जो है वो सबसे ज़्यादा, इन इन सभी से ए जो है अमीर, यानी ई जो है वो सबसे ज़्यादा अमीर है, यानी सबसे बड़ा जो है ई होगा आपका। और इसके पीछे ये सब लगेंगे ए बी सी डी। अगर सभी को क्रम में बैठाया जाए तो किसका स्थान मध्य में होगा? तो क्रम में बैठा दो भाई, अगर क्रम में बैठाएं तो बी जो है ए से बड़ा होगा, तो इसका मतलब जो है आपका ए ए इधर आ जाएगा और बी जो है इधर ही आएगा, ये क्योंकि ए जो है बड़ा ही रहेगा बी से। अब यहाँ पर जो ए है ना वो छोटा है सी से, इसका मतलब सी आपका इधर आएगा, और सी जो छोटा है वो डी से है, तो डी इसका मतलब आप इधर आएगा डी इसकी साइड। अब सब बैठ गया, बीच में कौन आ रहा है आपका? सी। इधर ए बी है, इधर डी है, बीच में कौन आ रहा है आपका? तो मध्य स्थान किसका है? सी का, तो ऑप्शन यहाँ पर डी आपका राइट आंसर बन जाएगा। अगला प्रश्न है कि यदि किसी माह का चौथा दिन शनिवार है, यानी कोई महीने की चार तारीख है, वहाँ पर शनिवार हो रहा है, क्या है? शनिवार है, तो उस माह के छब्बीसवें दिन से पाँच दिन पहले कौन सा दिन होगा? तो कोई अगर छब्बीसवां दिन है उसके पहले, उसके पाँच दिन पहले है, तो पाँच दिन पहले यानी अगर एक दिन पहले होगा तो पच्चीस, दो दिन पहले होगा तो चौबीस, तीन दिन पहले होगा तो तेईस, और चार दिन पहले होगा तो चौबीस यानी बाईस, और पाँच दिन पहले होगा तो इक्कीस, यानी उस महीने की इक्कीस जो तारीख है उसका दिन पूछा जा रहा है यहाँ पर। तो आपको मालूम है कि चार तारीख को अगर क्या है आपका शनिचर है, तो सैटरडे है आपका, तो सात दिन इसमें ऐड करोगे तो ग्यारह, तो ग्यारह तारीख को भी क्या आपका सैटरडे होगा। फिर इसमें सात दिन ऐड करोगे तब ग्यारह सात अट्ठारह, अट्ठारह को भी आपका क्या है सैटरडे होगा। अट्ठारह उन्नीस तारीख ले लो, बीस ले लो, इक्कीस, तो अट्ठारह को जो है सैटरडे है, उन्नीस को संडे हो जाएगा, और बीस को क्या है आपका मंडे होगा, और इक्कीस तारीख को हो जाएगा ट्यूसडे यानी मंगलवार। तो मंगलवार ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब बनेगा, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। दिए गए वृत्त का क्षेत्रफल छत्तीस पाई है, तो वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है उसको कहा जाता है पाई आर स्क्वायर. तो पाई आर स्क्वायर, यहाँ पर त्रिज्या होती है तो छत्तीस पाई दिया है वृत्त का क्षेत्रफल। इसको छः बराबर भागों में बांटा गया है, तो अभी यहाँ पर जो है आप निकाल सकते हो आर का, तो पाई आर स्क्वायर बराबर छत्तीस पाई है, यानी वृत्त का क्षेत्रफल हो गया पाई आर स्क्वायर, ये बराबर छत्तीस पाई से तो पाई से पाई गया, तो आर स्क्वायर बराबर छत्तीस से तो आर बराबर हो जाएगा छः, यानी वृत्त की जो त्रिज्या है वो छः सेंटीमीटर में छः मान लो, ठीक है, छः दिया तो वृत्त की त्रिज्या त्रिज्या जो है वो छः हो गई। इसको छः बराबर भागों में बांटा गया है, तो चाप पी की लम पी और क्यू की लंबाई यहाँ पर आपको निकालनी है, पी और क्यू की लंबाई इसकी।
तो आर हो गया अगर सिक्स है वृत्त की त्रिज्या, परिधि कितनी होती है, तो वृत्त की जो परिधि है, परिधि वह टू पाई आर होता है। तो आर बराबर यहाँ पर अगर सिक्स है तो टू पाई इंटू सिक्स हो जाएगा। वृत्त की परिधि क्या होगी, बारह पाई। तो बारह पाई आपका क्या है, ये जो गोल गोल घुमा परिधि है ना, ये बारह पाई है। तो छः भागों में ये बांटा गया है, छः भागों में, तो छः भागों में अगर बांट दोगे तो बारह पाई अगर छः भागों में बांट दोगे तो एक पार्ट कितना आएगा, तो बारह पाई हो गया, बारह पाई डिवाइड बाई सिक्स कर दोगे तो कितना आएगा, टू पाई आएगा। तो राइट आंसर आपका टू पाई हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर है, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपको यही इतना ही निकालना था। पूरा जो दे रखा है ये पूरा कितना है आपका, बारह है, तो बारह पाई है और छः भागों में बांटा गया तो एक भाग कितना हो जाएगा भाई, दो पाई हो गया। तो पी और क्यू का मान यहाँ का जो है आपका वो टू पाई है। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर होगा। एक परीक्षा में एक छात्र को सफल होने के लिए पैंतालीस प्रतिशत अंक प्राप्त करने होते हैं। कितना पैंतालीस प्रतिशत अंक प्राप्त करने होते वह केवल पचास अंक प्राप्त करता है और चार अंकों से असफल हो यानी फेल हो जाता है। तो पचास अंक पाया और कोई अब आप ही हो मान लो पचास अंक आपको मिल रहा है, चार अंक से आप फेल हो, बोलते हो अगर हमको पचास और प्लस चार अंक और मिल गया होता ना तो हम पास हो गए होते, नहीं चौवन नंबर आपको अगर मिला होता तो आप पास हो गए होते। तो चौवन नंबर अगर मिला होता तो आप पास हो गए होते। तो चौवन जो नंबर है ये ना, जो पासिंग परसेंटेज है वो कितना है, पैंतालीस परसेंट के बराबर है। तो पूरा जब ये पैंतालीस परसेंट के बराबर है तो पूरा कितना होगा, अब यहाँ पर आप देख लो भाई पैंतालीस प्रतिशत बराबर कितना है, चौवन नंबर है, क्योंकि पचास अंक पाए और चार नंबर और मिल गया होता तो इनको पास हो जाते। पासिंग मार्क कितना, पैंतालीस प्रतिशत, तो पैंतालीस प्रतिशत बराबर चौवन नंबर है, तो हंड्रेड परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, परसेंटेज इधर ही रह दो, चौवन इधर ले आओ, पैंतालीस इधर करो, गुणे सौ कर लो, तो नौ छंग चौवन और नौ पचे पैंतालीस, पाँच एकम पाँच, पाँच बिसयम सौ, बीस छक्का, बीस गुणे छः एक सौ बीस। तो एक सौ बीस जो है वह मैक्सिमम मार्क है। तो अगर एक सौ बीस नंबर मैक्सिमम है, क्रॉस चेक कैसे करोगे भाई, एक सौ बीस नंबर है, इसका पैंतालीस प्रतिशत करो तो कितना आएगा, पैंतालीस परसेंट करो तो बारह चौक अड़तालीस और बारह पंचे सात, अड़तालीस सौ छः चौवन ही तो होगा, यानी आपका आंसर बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी राइट आंसर बन जाएगा। अगला प्रश्न नंबर वन हंड्रेड एंड फोर्टीन, वित्तीय स्थिरता एवं विकास परिषद जिसकी स्थापना दिसंबर 2010 में हुई थी, इसका अध्यक्ष कौन होता है?
यहाँ पर सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी, केंद्रीय वित्त मंत्री। इसकी स्थापना का जो उद्देश्य है वह है वित्तीय क्षेत्र के विकास, स्थिरता, अंतर्नियामकीय समन्वय को बढ़ावा देना तथा इसे संस्थागत स्वरूप प्रदान करना है। अगला प्रश्न है कि डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टो ने आर्थिक विकास की प्रक्रिया को कितने चरणों में बांटा है? तो डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टोव ने अपनी जो पुस्तक है इनकी वो है the stages of economic growth, a non communist manifesto. इन्होंने इसमें जो है पांच प्रक्रियाओं में बांटा है। पहला जो है आपका वो है पारंपरिक समाज है, दूसरा जो है आत्मस्फूर्ति की पूर्ववर्ती अवस्था, तीसरा जो है वो है आत्मस्फूर्ति की अवस्था, चौथा है परिपक्वता की अवस्था और पांचवा है उच्च जन उपभोग की अवस्था। तो पांच हैं: पारंपरिक समाज, आत्मस्फूर्ति की पूर्ववर्ती अवस्था, आत्मस्फूर्ति की अवस्था, परिपक्व की अवस्था, उच्च जन उपयोग की अवस्था। रोस्टोक के अनुसार जो है भारत बताया कि भारत ने उन्नीस सौ बावन में जो है तीसरी अर्थव्यवस्था प्राप्त कर ली थी। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस एक का महत्व मीठी क्रांति से है? मीठी क्रांति से, मीठी, अब गुड़ और चीनी में आप फंस जाएंगे, है ना, आपको फंसना नहीं है। तो मधुमक्खी पालन एवं उनसे संबद्ध गतिविधियों को बढ़ावा देने हेतु सरकार द्वारा जो है वो स्वीट रिवॉल्यूशन यानी मीठी क्रांति को जो है वो धारणा को बढ़ावा दिया जा रहा है। और सरकार द्वारा राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन एवं शहद मिशन के तहत जो है पाँच सौ करोड़ रुपए का क्या है आवंटन की घोषणा भी की गई है। तो यहाँ पर शहद उत्पादन से है मीठी क्रांति का संबंध, ऑप्शन ए राइट आंसर है। अगला प्रश्न है जो पूसा रूबी है, निम्न में से किस एक की उत्तम किस्म है? पूसा रूबी। तो पूसा रूबी जो है ये टमाटर की उत्तम किस्म है। ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट आंसर बन जाएगा। तो पूसा रूबी के अलावा अर्का विकास, अर्का विकास पूछा जाता, अर्का विकास या Pusa early dwarf, Pusa early dwarf. तो पूसा अर्ली ड्वार्फ भी क्या है आपका, ये सभी जो है टमाटर की उत्तम किस्म है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न नंबर एक सौ अठारह है और ये आपका यूपी स्पेशल है। यूपी स्पेशल आप जानते हो आरओ में जो है अच्छा प्रश्न और बढ़िया नंबर भी पूछा जाता है, लगभग बीस नंबर आपको देखने को मिलते हैं, बीस प्रश्न। तो यूपी स्पेशल भी क्या है आपका महत्वपूर्ण रोल अदा करने वाला है जीएस के पेपर में। पहला है तथ्य की दिया है कि वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की दशकीय वृद्धि दर बीस दशमलव दो प्रतिशत रही है। यह कथन क्या है अपने आप में सत्य है। दूसरा है कि वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जो दशकीय वृद्धि वाला जिला रहा है वो गौतम बुद्ध नगर रहा है। तो ये भी कथन आपका सत्य है कि दोनों कथन आपस सत्य, ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा, सत्य कथन। तो सी ऑप्शन एक और दो दोनों।
अगला, भारतीय खाद्य निगम की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? भारतीय खाद्य निगम की स्थापना, तो भारतीय खाद्य निगम तथा कृषि कीमत आयोग की स्थापना आप जानते हो वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में की गई थी। और ये दोनों संबंधित आपके होंगे, चाहे वो कृषि कीमत आयोग हो चाहे वो भारतीय खाद्य निगम हो। यह जो है किस पंचवर्षीय योजना के दौरान रहा है? तो इकसठ से छियासठ के बीच आएगा पैंसठ, यानी आपका तृतीय पंचवर्षीय योजना होगा। ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब होगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक नकदी फसल नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी एक नकदी फसल नहीं है? गन्ना आपकी नकदी फसल होती है, तंबाकू है, रबर है, लेकिन सोयाबीन नहीं है। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। अब आपके बीस प्रश्न देखने को मिलेंगे, करंट अफेयर्स से होंगे। तो करंट अफेयर आप जानते हो पांचवा जीएस का टेस्ट है। पहला जो रहा वो जनवरी के करंट अफेयर्स में इंक्लूड रहा, दूसरा फरवरी, तीसरा मार्च, चौथा जो टेस्ट है वो अप्रैल का होगा और पांचवा यह जीएस का टेस्ट है, यहाँ पर मई का करंट अफेयर्स इंक्लूड किया गया है। मई 2023 में निम्नलिखित में से किस स्थान पर देश के पहले राष्ट्रीय बांध सुरक्षा केंद्र को स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है? यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा जयपुर, राजस्थान में। ऑप्शन यहाँ पर आपका ए राइट आंसर है। और इसका जो उद्देश्य है वो है बांधों को भूकंप जैसी आपदाओं से बचाना है। मई 2023 में भारत सरकार द्वारा चलाए गए ऑपरेशन करुणा, ऑपरेशन करुणा का मुख्य उद्देश्य क्या था? मई 2023 में भारत सरकार द्वारा चलाए गए ऑपरेशन करुणा का जो मुख्य उद्देश्य रहा वह म्यांमार में चक्रवात मोचा से प्रभावित लोगों, मोचा, तो चक्रवात जो आया था म्यांमार में, वहाँ पर जो मोचा से प्रभावित लोग रहे उनकी सहायता करने के लिए ऑपरेशन करुणा जो है वो चलाया गया था। इस अभियान के तहत भारतीय नौसेना के जहाज़ों द्वारा म्यांमार में खाद्य आपूर्ति, आवश्यक दवाएं इत्यादि भेजी गई थी। ऑप्शन यहाँ सी राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया गया? तो हर साल अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 22 मई को मनाया जाता है। वर्ष 2023 में 22 मई 2023 को मनाया गया था। इसकी थीम भी इम्पोर्टेंट होती है। तो इसकी जो मुख्य विषय वस्तु थी वो थी समझौते से जैव विविधता से कार्रवाई तक जैव विविधता का निर्माण करें। अगला प्रश्न है कि मई 2023 में किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपनी सर्वोच्च नागरिक सम्मान companion of the order of Logohu से सम्मानित किया? तो वह कंट्री कौन सी है? Papua New Guinea. Option यहाँ पर आपका ही राइट आंसर होगा। पनडुब्बी बाघसीर से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना और बताना है कौन सा कथन जो है वो असत्य है, गलत है।
पहला है कि यह भारतीय नौसेना की कलवरी क्लास प्रोजेक्ट 75 की छठी स्कॉर्पियन पनडुब्बी है। जो आपका प्रोजेक्ट 75 है, इसके तहत जो है आपकी जो सबमरीन है, पनडुब्बियाँ जो हैं आप वो पाँच हैं, तो कलवरी श्रेणी की हैं ये सभी। तो भारतीय नौसेना कलवरी क्लास प्रोजेक्ट 75 की जो छठी स्कॉर्पियन है पनडुब्बी, वो I N S जो है वागशीर है। पांचवी जो रही वागीर रही है, ठीक है। फिर वेला रही उसके पहले, उसके पहले जो रही आपकी करंज I N S रही, फिर I S N Khanderi रही है, कलवरी श्रेणी 2015 में जो रही है। तो पहला कथन सत्य है। दूसरा है कि इसका जो निर्माण है मझगांव डाक शिप बिल्डर्स लिमिटेड द्वारा किया गया, यह भी सत्य है, यह भी सत्य है। तो असत्य कथन कौन सा होगा? तो ना तो एक असत्य है ना दो, यानी ऑप्शन डी राइट आंसर बन जाएगा। अगला है कि मई 2023 में इकसठवां वैश्विक सुपर कंप्यूटर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर हुआ था? सही जवाब बन जाएगा हैमबर्ग, जर्मनी में। ऑप्शन यहाँ पर सी राइट आंसर है। इस सम्मेलन में भारत को संपूर्ण विश्व में एआई सुपर कंप्यूटिंग देशों में शीर्ष स्थान पर रखा गया था, नंबर वन पर। अगला है कि मई 2023 में निम्नलिखित में से कौन तुर्की देश के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति बने हैं? तुर्की के, तो तुर्की पहले नाम था, अब तुर्की हो गया, तो टर्की को बताना है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर बन जाएगा रेसी तैयब एर्दोगन। ऑप्शन यहाँ बी राइट आंसर है। तो ये तुर्की देश के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं और ये एर्दोगन का लगातार जो है तीसरी बार इन्होंने अपना जीत जो है हासिल की है। अब चुने गए हैं, 2028 तक रहेंगे। अगला है कि मई 2023 में किस राज्य में भारत की पहली पॉड टैक्सी परियोजना शुरू करने की घोषणा की गई है? पहली पॉड टैक्सी, तो मई 2023 में उत्तर प्रदेश राज्य में भारत की पहली पॉड टैक्सी परियोजना शुरू करने की घोषणा की गई है। तो राइट आंसर ऑप्शन यहाँ पर ही सही जवाब बन जाएगा। यह जो सेवा है यह नोएडा फिल्म सिटी एवं जेवर स्थित अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के मध्य संचालित की जाएगी। कहाँ से कहाँ तक? तो ये जो फिल्म सिटी नोएडा है वहाँ से लेकर जेवर स्थित अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के बीच संचालित की जाएगी। मई 2023 में केंद्रीय पत्तन पोत परिवहन एवं जलमार्ग मंत्री द्वारा किस देश में स्थित सित्तवे बंदरगाह, कौन सा पोर्ट है? तो ये सित्तवे बंदरगाह है, इस पर भारत के पहले मालवाहक जहाज की अगवानी की गई। तो राइट आंसर बन जाएगा सित्तवे बंदरगाह, that is Myanmar, option है। अगला प्रश्न है कि मई 2023 में बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 का शुभंकर जारी किया गया, इसका नाम क्या था?
सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन ए जीतू। तो जीतू यानी बारह सिंघा, जो कि आकर्षक जीवंत एवं गर्व से गौरव का प्रतीक है, जीतू बारह सिंघा है। अगला प्रश्न है international Booker prize, very very important है। इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2023 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला कथन है कि मई 2023 में यह पुरस्कार टाइम शेल्टर पुस्तक को प्रदान किया गया है। इसके लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनोव हैं। तो दोनों की दोनों बातें बिल्कुल सत्य हैं। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब बन जाएगा। मई 2023 में विश्व आर्थिक स्थितियों में संभावनाएं मिड 2023 नामक रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें वर्ष 2023 में भारत की विकास दर 5.8% अनुमानित किया गया है। यह रिपोर्ट जारी किसके द्वारा की जाती है? कौन सी रिपोर्ट है? विश्व आर्थिक स्थितियों में संभावनाएं मिड 2023 नामक रिपोर्ट। किसने यह रिपोर्ट जारी की है? इसमें बताया गया है कि 2023 में भारत की जो विकास दर है वह 5.8% अनुमानित है। यह रिपोर्ट जो जारी की गई है यह विश्व बैंक के द्वारा, ऑप्शन बी सही जवाब है। अगला है कि मई 2023 में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा राष्ट्रीय तटीय पुलिस अकादमी की स्थायी परिसर की आधारशिला कहां पर रखी गई है? राष्ट्रीय तटीय पुलिस अकादमी, राइट आंसर बन जाएगा द्वारका गुजरात में, ऑप्शन ही सही जवाब है। और यह जो अकादमी है इसकी जो लागत राशि होगी लगभग 970 करोड़ रुपए की। अगला प्रश्न है कि मई 2023 में जी सेवन राष्ट्रों का शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? जी सेवन राष्ट्रों का शिखर सम्मेलन यह जो है सात यानी मई 2023 में जो रहा ये उनचासवां शिखर सम्मेलन था। और उनचासवां जो शिखर सम्मेलन है जिसमें कि इस शिखर सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व जो है वो प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा किया गया था। ये कहाँ संपन्न हुआ? तो यह जो है हिरोशिमा जापान में आयोजित हुआ था। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब है। मई 2023 में प्रसिद्ध अमेरिकी पत्रिका टाइम्स मैगजीन ने किस भारतीय अभिनेत्री को अपने कवर पेज पर स्थान दिया? तो वह भारतीय अभिनेत्री हैं दीपिका पादुकोण। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर है। तो कवर पेज पर आने वाली जो नवीनतम ग्लोबल स्टार है वह दीपिका पादुकोण। अगला है आपका मई 2023 में दुबई स्थित एयरलाइंस एमिरेट्स द्वारा विश्व के पहले रोबोटिक चेक इन असिस्टेंट का अनावरण किया गया। इसका नाम क्या है? इसका नाम है सारा।
तो दुबई स्थित एयरलाइंस एमिरेट्स द्वारा विश्व के पहले रोबोटिक चेक इन असिस्टेंट सारा का जो है अनावरण किया गया है। यह सुविधा दुबई स्थित इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर में शुरू की गई है। अगला प्रश्न है कि मई 2023 में किस देश द्वारा लंबी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल खाइबर, तो खाइबर जो कि लंबी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है, किस देश के द्वारा इस मिसाइल का परीक्षण किया गया है? खाइबर का। तो खाइबर मिसाइल का परीक्षण किया गया है। इसकी जो मारक क्षमता होगी लगभग 2000 किलोमीटर की होगी। तो यह किसने किया, कौन सी कंट्री है? वह है ईरान। ऑप्शन यहाँ सी सही जवाब है। मई 2023 में भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का हवाला देते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने यह कहा है कि राष्ट्रीय राजधानी सिविल सेवा प्राधिकरण स्थापित करने वाला अध्यादेश इसके अनुकूल नहीं है? तो आर्टिकल है आपका दो सौ उनतालीस डबल ए। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब है, क्योंकि दिल्ली को जो ऐड किया गया राज-, राजधानी के रूप में दिल्ली, तो जानते हो उनहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे द्वारा रहा है। दिल्ली की बात की गई तो इसी आर्टिकल से संबंधित इस आर्टिकल को आप उनहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया देखते हो, दो सौ उनतालीस डबल ए। अगला है आपका मई 2023 में संयुक्त नौसैन्य अभ्यास कौन सा है? टाइगर शार्क 40। तो सा-, टाइगर शार्क 40 जो है ये किन किन कंट्री के मध्य है? तो संयुक्त नौसैन्य अभ्यास है टाइगर शार्क 40, जो कि बांग्लादेश एवं संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य संपन्न हुआ। बांग्लादेश एवं संयुक्त राज्य अमेरिका। ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब होगा। इसका जो आयोजन स्थल रहा है वह बांग्लादेश में चट्टोग्राम में था। अगला प्रश्न है कि मई 2023 में ग्लोबल वेल्थ कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहाँ पर किया गया? ग्लोबल वेल्थ कॉन्फ्रेंस यह जो है इसका आयोजन रहा है लंदन यूके में। ऑप्शन यहाँ पर आपका ये सही जवाब हो जाएगा। इसी 140 प्रश्न के साथ आपका पूरा का पूरा dhyeya ias का टेस्ट नंबर जो जीएस का पांचवा रहा कंप्लीट हो जाता है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही चैनल पर दोस्त नए हैं आप तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को आप जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होती रहे। पीडीएफ आपको at the rate U P P C S kingdom पर मिल जा रहा होगा, तो आप लोग जो है पीडीएफ से टेस्ट दीजिए और उसके बाद जितने भी डाउट हैं आप वीडियो के माध्यम से आप कवर कर लीजिए। Thanks for watching.